हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास टेंथ का पहला चैप्टर वास्तविक संख्याएं। तो आज जो अपने पास ये चैप्टर है वास्तविक संख्याएं, इसका आज हम लोग One Shot रिवीजन देखेंगे। इसका मतलब क्या है One Shot रिवीजन? मतलब कि हम एक ही लेक्चर में पूरे चैप्टर को कंप्लीट करने वाले हैं विद कॉन्सेप्ट एंड क्वेश्चंस। पूरे कॉन्सेप्ट एक एक हम लोग देखेंगे, पूरा स्टार्टिंग से चलेंगे और उसके बाद उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस भी साथ साथ करते रहेंगे ताकि हम लोगों को पूरे चैप्टर का अच्छे से रिवीजन हो जाए। ठीक है, तो सभी लोग आ जाइए जल्दी से, क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी लोग बैठ जाइए, ग्लास में पानी ले लीजिए या बोतल में एक अपने पानी रख लीजिए, क्योंकि क्लास जो है वो बहुत लंबी चलने वाली है, क्योंकि हम एक ही लेक्चर में इस पूरे चैप्टर को फिनिश करेंगे, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है class tenth point of view से, आपके board exam point of view से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। तो चैप्टर का नाम है वास्तविक संख्याएं, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं real numbers. तो चैप्टर जो पहली चैप्टर हम लोगों को क्लास टेंथ में दिया गया है, उसमें हमें क्या-क्या चीजें पढ़नी, सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं कि हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आज की क्लास में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज हम लोग जो जानेंगे वो वास्तविक संख्याओं का परिचय जानेंगे। ये आप अगर बुक उठाएंगे, NCERT के जो बुक है, नया पब्लिकेशन जो है 2023 का, वो अगर बुक उठाएंगे तो ऐसा कोई टॉपिक नहीं दिया गया है। मतलब यह है कि यहां पर जो वास्तविक संख्याओं वाला जो पार्ट है, ये क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा था, जब संख्याओं की जानकारी ली थी, संख्याओं के बारे में अध्ययन किया था, जो पहला चैप्टर था संख्या पद्धति, उसमें आपने संख्याओं के बारे में जाना था। तो इस चैप्टर में भी हम संख्याओं का बार-बार उपयोग करेंगे। जो संख्याओं के आपने प्रकार पढ़ रखे हैं, प्राकृत संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं, परिमेय संख्याएं, अपरिमेय संख्याएं और वास्तविक संख्याओं के बारे में, तो उनका बेसिक परिचय ले लेंगे, एक छोटा सा शॉर्ट रिवीजन कर लेंगे ताकि उसके बारे में आइडिया लग जाए। जब भी हम बीच चैप्टर में कहीं पे यूज करें कि सर ये अभाज्य संख्याएं हैं, ये परिमेय संख्याएं हैं या अपरिमेय संख्याएं हैं, तो आपको दिमाग में क्लिक हो जाए कि अच्छा हाँ सर ने ये बताया था कि ये अभाज्य संख्याएं होती है, तो हमें कौन सी संख्याएं लेनी है, या कौन सी अगर प्राकृत संख्याओं की बात कर रहा है तो आपको आइडिया लग जाए कि कौन सी प्राकृत संख्याएं होती हैं और कहां से उनको हमें लेना होता है और कौन सी संख्याएं हैं यहां पर, तो वो हमने ली है या नहीं ली। तो ये हम बेसिक इंट्रोडक्शन इसका कर लेंगे कि क्या होता है, इसका फ्लो चार्ट के माध्यम से हल्का सा शॉर्ट रिवीजन कर लेंगे। फिर उसके बाद अपना एक्चुअल में चैप्टर स्टार्ट होता है, जो पहला टॉपिक है अंक गणित की आधारभूत प्रमेय। चैप्टर का जो इस टॉपिक का नाम है वो तो थोड़ा गंदा सा है, लेकिन चैप्टर जो टॉपिक है ये बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, परेशान नहीं होने की जरूरत है कि अंक गणित की आधारभूत प्रमेय क्या है, वो सब अच्छे से हम लोग समझेंगे। इसकी जो पहली एक्सरसाइज है इसी से क्वेश्चन बनने वाला है। 1.1 एक्सरसाइज यही है हमारे पास, जिससे क्वेश्चन बनता है एचसीएफ और एलसीएम का।
एचसीएफ और एलसीएम समझ रहे हैं ना, मतलब कि मासा और लासे का क्वेश्चन इसमें से आएगा और कंफर्म है क्वेश्चन आएगा। एचसीएफ और एलसीएम की हम इसमें बात करेंगे। एचसीएफ मतलब कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, एलसीएम मतलब कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल की हम यहां पर बात करने वाले हैं। और इसके बाद हमारे पास बात होगी अपरिमेय संख्याएं की, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हम लोगों का, जो अपरिमेय संख्याओं की अगर हम बात करें, इससे कंफर्म एक लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा जिसमें हम अपरिमेय संख्याओं को सिद्ध करेंगे कि क्यों ये अपरिमेय संख्याएं हैं, कैसे ये अपरिमेय संख्याएं होती हैं, उनकी बात करेंगे। जो एक्सरसाइज है ये 1.2, दो ही एक्सरसाइज है, छोटा चैप्टर है, एक एक करके सारी चीजें आसानी से इस चैप्टर में हम लोग क्लियर कर लेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करें अपने चैप्टर को। 1.1 है, 1.2 है और थोड़ा सा संख्याओं के परिचय हम स्टार्टिंग में जान लेंगे। तो सभी लोग रेडी है ना? फिर स्टार्ट करें अपनी क्लास को। तो सभी लोग क्लास को लाइक कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और चलते हैं अपने लेक्चर की ओर, अपने स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। सभी लोग बैठ जाइएगा और सारे लोग पूरी क्लास को देख कर ही जाएंगे। पूरी क्लास अटेंड करोगे तो पूरा क्विक रिविजन हो जाएगा, कोई भी चीज ऐसी नहीं बचेगी जो आपको लगेगी कि सर ये चैप्टर इस चीज को छूट गया, ये चैप्टर में ये चीज छूट गई है, ऐसी कोई भी चीज नहीं रहेगी। सारा हम शॉर्ट में उसको रिवाइज कर लेंगे और अच्छे से सारे कॉन्सेप्ट उसको समझ लेंगे, ताकि जब आप एग्जाम देने पहुंचो और इस चैप्टर जब आपको रिवीजन करना होगा तो आप पूरे एक एक लेक्चर तो देखेंगे नहीं, आप इसी लेक्चर को पूरा देख कर जाइएगा, आप पूरा 100% क्वेश्चंस करके आएंगे, ये मेरी गारंटी रहेगी। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। सबसे पहले बात करते हैं इस चैप्टर का जो नाम है वास्तविक संख्याओं के बारे में। तो पहले तो जान लेते हैं कि संख्याएं क्या है। छोटी सी एक छोटी सी चीज है कि संख्या आप शब्द सुनते रहते हैं, तो संख्या आखिर में है क्या? तो अगर हम संख्या की बात करें तो संख्या एक हमारे पास गणितीय वस्तु है जिसका उपयोग हम नापने में, मापने में या नामकरण करने में करते हैं। इसका मतलब क्या है सर कि नापने में, मापने में या नामकरण में आप अगर अपनी डेली लाइफ में देखोगे तो आप ये चीज देख सकते हो चारों ओर कि आप संख्याओं से घिरे हुए हो। जैसे कि आप वॉल पे लगी घड़ी को देखते हो, आप वॉच बांधते हो, घड़ी देखते हो, तो वहां पर भी टाइम चल रहा होता है कि सर 12 बज गए, अब 1 बज गए, अब 2 बज गए। उसके अकॉर्डिंग आप अपना टाइम टेबल बनाते हैं कि सर हम इतने टाइम स्कूल जाएंगे, हमारा 9 बजे का स्कूल है तो 9 बजे मैं स्कूल जाऊंगा, सर वो 12 बजे मेरा लंच होता है, 2 बजे मैं स्कूल से वापस आऊंगा, फिर मेरी कोचिंग होगी। तो देख रहे हैं वहां पर समय की संख्याओं का यूज कर रहे हैं ना कि कितने टाइम आप क्या करने वाले हैं। ठीक, नापने की अगर हम बात करें कि आप दूध वाले के पास जाते हैं, सर 2 लीटर दूध दीजिए, आप किसी दुकान पे जाते हैं 2 किलो ये दे दीजिए, 1 किलो ये दे दीजिए। तो सिंपल नापना और मापना जो हम करते रहते हैं कि किसी कितना लीटर चाहिए, कितना हमें उसका मापन करना है, ये कितने किलोमीटर की सड़क है, तो उस सब चीजों में हम किसका उपयोग करते हैं, संख्याओं का। और एक नामकरण की बात आ जाए, नामकरण जैसे कि आपने किसी गाड़ी पर अपना नंबर लिखा देखा होगा, गाड़ी का नंबर होता है, उस गाड़ी का नंबर से हम उस गाड़ी की पहचान कर सकते हैं।
प्रत्येक गाड़ी के लिए एक ही नंबर होता है, सबका अलग-अलग यूनिक नंबर होता है, अद्वितीय नंबर होता है, उसके जैसा दूसरा नंबर नहीं होगा। तो एक जो नंबर होगा वो उसी गाड़ी को अलॉट किया जाता है, तो वहां पर भी संख्याओं का उपयोग हो रहा होता है। यहां तक कि अगर आप बात करो सबसे बड़ी बात, तो आपके आधार कार्ड पर भी संख्या है, मतलब कि आपकी पहचान भी एक संख्या के माध्यम से हो रही है। अगर आप आधार कार्ड पे लिखा नंबर देखेंगे तो सभी का आधार कार्ड का अलग-अलग नंबर होगा। अगर वो नंबर डाला जाता है तो आपकी पहचान हो जाती है, आपका पूरा एड्रेस आ जाता है, आपके माता का नाम, आपके पिता का नाम, आप कहाँ रहते हैं, आप कब पैदा हुए थे, सब पूरी इंफॉर्मेशन वहां से निकल आती है। तो यहां से एक बेसिक चीज निकल के आती है कि सर हम चारों तरफ अपनी संख्याओं से घिरे हुए हैं। तो इन्हीं संख्याओं को अलग-अलग वर्गीकृत किया गया, उन्हीं वर्गीकरण को आज हम यहां पर थोड़ा चर्चा में लेते हैं कि क्या-क्या संख्याएं होती हैं। उनको वास्तविक संख्याएं भी बोलते हैं। वास्तविक संख्याओं का मतलब क्या है, इसके अलग-अलग और भी पार्ट हैं। वास्तविक संख्याओं को भी वर्गीकृत किया गया, उसका चार्ट अगर हम समझे तो वास्तविक संख्याएं दो प्रकार की संख्याओं से मिलकर बनी होती हैं सर, परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याओं के तीन अलग पार्ट होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं प्राकृत संख्याएं, पूर्ण संख्याएं और पूर्णांक संख्याएं। और पूर्णांक संख्याएं भी दो प्रकार की होती हैं सर, धनात्मक पूर्णांक होते हैं और ऋणात्मक पूर्णांक होते हैं। छोटा सा क्विक में रिवीजन कर लेते हैं कि प्राकृत संख्याएं क्या होती है। सबसे पहले चलते हैं प्राकृत संख्याओं के पास। सबसे पहले यहां से स्टार्ट करते हैं परिमेय संख्याओं के प्रकार, सारी कंप्लीट करेंगे। चलते हैं प्राकृत संख्याओं से। अगर आप बेसिक बात बताओ, प्राकृत संख्याएं सर क्या होती, या प्राकृत संख्या लिखा हो या प्राकृतिक संख्या लिखा हो, दोनों बातों का मतलब एक ही है। इन्हें इंग्लिश में हम बोलते हैं नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर। तो प्राकृतिक संख्याओं को हम क्या बोलते हैं, नेचुरल नंबर बोलते हैं। प्राकृत या कहीं प्राकृतिक लिखा मिल जाए तो परेशान नहीं होना, प्राकृतिक संख्या, ठीक। इंग्लिश में बोलते हैं नेचुरल नंबर, इसीलिए इसे कैपिटल एन से हम कहीं कहीं दर्शाते हैं। कैपिटल एन लिखा बुक में आपको मिल जाएगा। तो नेचुरल नंबर होते क्या है सर? तो प्राकृत संख्याएं सर वो संख्याएं होती हैं जिनका उपयोग हम काउंटिंग के लिए लेते हैं। मतलब जब भी हम गिनती प्रारंभ करते हैं, किसी चीज को हम गिनना प्रारंभ करते हैं तो हम कहां से प्रारंभ करते हैं, एक से। जैसे कि आपके स्कूल में कितने लेक्चर्स होते हैं, कितने पीरियड लगते हैं सर, आठ लगते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। या आपसे अगर कोई पूछेगा कि सर आपके यहाँ कितनी, आपके घर पे कितनी टेबल्स हैं या कितने हमारे पास चेयर्स हैं या कितनी हमारे पास, देखी जाए अगर हमारे पास कितने आपके स्कूल में बच्चे हैं, तो आप गिनती कहां से स्टार्ट करते हो सर, एक से हम स्टार्ट करते हैं। तो जब भी गिनती की बात आती है, काउंटिंग की बात आती है, जब भी हम काउंटिंग स्टार्ट करते हैं, किसी चीज को गिनना स्टार्ट करते हैं, तो हमेशा कहां से करते हैं, एक से। तो एक से जो संख्याएं प्रारंभ होती हैं, एक दो तीन और अनंत तक चली जाती हैं, उन संख्याओं को हम क्या कहते हैं, प्राकृतिक संख्याएं बोलते हैं या प्राकृत संख्याएं बोलते हैं। तो सिंपल इन्हें काउंटिंग नंबर भी कहीं ना कहीं लिखा मिल जाएगा। तो एक दो तीन चार पांच छह सात, ऐसे ही हम अनंत तक चले जाएंगे तो उन्हें हम क्या बोलेंगे, प्राकृतिक संख्याएं बोलेंगे। क्लियर ये बात? ठीक, चलें आगे। दूसरी प्रकार की परिमेय संख्याओं में कौन सी बात आती है? अब तो बात हो गई प्राकृत संख्याओं की कि सर एक से प्रारंभ हुई संख्या है और अनंत तक चली गई।
सर अगर जीरो, अगर आपने देखा है कि जीरो भी संख्या होती है, टोटल अंक हमारे पास कितने होते हैं गणित में? दस, एक से लेके जीरो से लेके नौ तक, zero one two three four five six seven eight nine, इन्हीं संख्याओं को लेकर, इन्हीं अंकों से लेकर आगे की संख्याएं बनाएंगी। जैसे दस बना तो एक और जीरो को ले लिया गया, ग्यारह बना तो एक और एक को ले लिया गया, बारह बना तो एक और दो को। परंतु हमारे गणित में कितने अंक हैं टोटल? टोटल नौ ही अंक है, दस ही अंक है। इन्हीं दस अंकों के माध्यम से हमने क्या किया, आगे की संख्या बना ली। किंतु सर अगर हमें जीरो को रखना होगा प्राकृत संख्याओं में, सर हमने देखा कि सर ये एक से प्रारंभ हुई, इन संख्याओं की अगर हम बात करें सर, ये सर एक से प्रारंभ हुई और हमारे पास अनंत तक चली गई कि एक दो तीन चार, और सर ऐसे ही आप अनंत तक ले गए। अब अगर जीरो को रखने की बात आई तो जीरो को कहां रखा जाए? तो जब जीरो को रखने की बात आई तो जीरो को रखने के लिए उसको अलग वर्गीकृत किया गया कि जो संख्याएं जीरो से प्रारंभ होंगी, जैसे कि इसे एन से दर्शा रहे थे, ऐसे इसे डब्ल्यू से दर्शाते हैं होल नंबर। जो संख्याएं जीरो से प्रारंभ होंगी, आगे की सारी प्राकृत संख्याएं एक दो तीन चार डैश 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 अनंत तक की, इन संख्याओं को हम होल नंबर या पूर्ण संख्याएं बोलेंगे। तो जब भी संख्या में आगे जीरो लग जाए और फिर आगे की सारी संख्याएं होंगी प्राकृत संख्याएं, तो उन्हें क्या बोलेंगे? पूर्ण संख्याएं। इस पर एक क्वेश्चन बनता था, क्या क्वेश्चन बनता था कि क्या सारी पूर्ण संख्याएं प्राकृत संख्याएं होती हैं? आप बताओ, खुद से सोचो, क्या सारी पूर्ण संख्याएं जो होंगी, सारे जो होल नंबर्स होंगे, क्या वो सारे नेचुरल नंबर होंगे? सारी होल नंबर्स जो होंगी, तो सर नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि इस पूर्ण संख्याओं में सर जीरो भी आ रहा है और प्राकृत संख्याओं में जीरो नहीं होता है। ये हमें पता है कि एक से अनंत तक जाती हैं और ये हमें ये दिख रही कि एक से अनंत तक जा रही है, यहाँ पे जीरो भी आ जाता है और अगर यहाँ पे जीरो आ गया तो जीरो यहाँ प्राकृत संख्याओं में तो होता नहीं। सारी प्राकृत संख्याएं तो पूर्ण संख्याएं होती हैं क्योंकि दिख रहा है एक से अनंत तक ही है, लेकिन सारी पूर्ण संख्याएं प्राकृत संख्याएं नहीं होती हैं। ठीक, इसके बाद आती है पूर्णांक संख्याओं की बात। तो जब हमें बात आई कि कुछ नेगेटिव के भी नंबर्स हो सकते हैं, ऋणात्मक नंबर हो सकते हैं, ये तो सारे धनात्मक की बात हो गई कि जीरो भी आ गया सर, वन टू भी आ गया। अब ऋणात्मक के नंबर कहाँ रखे जाएं? तो ऋणात्मक के नंबर की रखने की जब बात आई तो वहां पर बात आई पूर्णांक संख्याओं को, जिनको हम इंटीजर्स बोलते हैं। इसे हम आई या जेड से कहीं कहीं लिखा मिलेगा, आई या जेड से। ठीक, किसी किसी बुक में आई लिखा हुआ, किसी में जेड लिखा हुआ, परेशान ना होना, दोनों बातों का मतलब एक है। और पूर्णांक संख्याओं में क्या आता है, ये सर हमारे पास जो संख्याएं होती हैं इसमें निगेटिव के नंबर भी होते हैं और पॉजिटिव के भी नंबर होते हैं, मतलब कि धनात्मक और ऋणात्मक दोनों प्रकार के नंबर हमें मिल जाते हैं यहाँ से, कि माइनस से इधर minus one, minus two, minus three, minus four और इधर जीरो के बाद वन टू थ्री फोर। मतलब कि जैसे मैं यहाँ खड़ा हूं तो मैं मान लो जीरो पे खड़ा हूं, जीरो एकदम हीरो की तरह खड़ा हूं। ठीक, अब जीरो से अगर मैं इधर दाईं तरफ चलूंगा तो एक, दो, तीन प्लस के मान मिलेंगे। और हम बाईं तरफ अगर जाते हैं तो निगेटिव के नाम minus one, minus two, minus three, minus four. इसीलिए माइनस अनंत से प्लस अनंत तक चले जाओ तो हमें सारी संख्याएं जो मिल रही हैं, ये, ये जो पूर्णांक संख्याएं मिल रही हैं वो हमें कैसी हैं, यहाँ पर दो प्रकार से मिल रही हैं। एक ऋणात्मक पूर्णांक संख्याएं हैं, एक धनात्मक पूर्णांक संख्याएं। कौन कौन सी? ऋणात्मक और धनात्मक। ऋणात्मक कौन सी है? इसको आई माइनस से भी लिखा सकते हो, ये आई के ऊपर माइनस लगा दिया मतलब कि निगेटिव की बात कर रहा है, या जेड के ऊपर माइनस लगा दिया। तो यहाँ पर कौन सी होगी सर? ये होगी minus one, minus two, minus three, dash dash dash, इधर माइनस अनंत, या ऐसे दिखा सकते हो। ऐसे ही आई प्लस करके दिखा दो तो वो हमारे पास कौन सी हो जाएंगी? धनात्मक पूर्णांक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, डैश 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 प्लस अनंत। अब आप बोलोगे सर माइनस के भी ले लिए, इधर इधर प्लस के ले लिए, जीरो को सर कहीं नहीं लिया, जीरो भी तो था इसमें, बीच में सर जीरो भी तो था, जीरो क्यों नहीं लिया? तो जीरो बेटा एक उदासीन बिंदु है, उदासीन नंबर है, उदासीन संख्या है, क्योंकि जीरो को ना तो धनात्मक पूर्णांक में रखते हैं ना ही ऋणात्मक पूर्णांक पे रखते हैं। जीरो कैसा है? एक उदासीन नंबर है, इसको ना धना, उदा, मतलब इसको ना तो धनात्मक पूर्णांक में आप काउंट करोगे और ना ही ऋणात्मक पूर्णांक में काउंट करोगे, तो जीरो हमारे पास कैसा हो जाएगा? एक उदासीन नंबर हो जाएगा। ठीक, तो ये हो गई हमारे पास परिमेय संख्याओं के प्रकारों के बात में कि इनके कितने कितने प्रकार होते हैं। ये हमारे पास तीन प्रकार होते हैं, इनकी हमने यहां पर चर्चा कर ली कि किस प्रकार से संख्याओं को रखा जाता है। अब सर एक चीज रह गई, ये तो बात हो गई ऐसे। अब सर कुछ बटे वाले नंबर भी तो होते हैं कि जैसे ये लिखा है एक बटे दो, एक बटे चार, एक बटे पांच, कोई ऐसी संख्या लिखी है सर तब क्या करेंगे? एक बटे दो है, दो बटे पांच है, इन प्रकार की संख्याओं के लिए हम क्या बोलेंगे? तो इसके लिए आई सबसे इंपॉर्टेंट संख्या परिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याएं सर कौन सी संख्याएं होती हैं? सर इसकी डिफिनीशन हम बहुत बार पढ़े हैं कि सर परिमेय संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जिनको हम p बटे q के रूप में लिखते हैं। इसे आप q से दर्शाते हो, q इक्वल टू पी बटे q, मतलब कि p बटे q के रूप में जिन संख्याओं को रखा जाता है उन्हें हम क्या कहते हैं? परिमेय संख्याएं कहते हैं। जिन संख्याओं को p बटे q के रूप में लिखा जा सकता है उन्हें हम क्या कहते हैं? परिमेय संख्याएं कहते हैं। और यहां पर हम ब्रैकेट में लिख देते हैं कि जहां q does not equal to zero, q का मान जीरो के बराबर नहीं होगा। और p और q होते क्या है सर? P तथा q पूर्णांक होते हैं। क्या होंगे? पूर्णांक संख्याएं होंगी, पूर्णांक है। ये बात हम लिख देते हैं कि सर परिमेय संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जिनको p बटे q के रूप में लिखते हैं, और p और q हमारे पास पूर्णांक होते हैं और q का मान कभी जीरो के इक्वल नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल कैसे, मतलब कि जैसे हमने यहां पर ये लिखा एक बटे दो, एक बटे दो बटे पांच, सात बटे चार, ये सारी क्या है? P बटे q के रूप में लिखी है। ये हमारे पास कैसी संख्या है? ये सर परिमेय संख्या है।
क्या है? परिमेय संख्या है। अब आपसे अगर कोई बोल दे कि अगर दो बटे जीरो लिखा है तो क्या ये परिमेय संख्या होगी? मैंने अभी बताया कि q का मान जो होगा वो जीरो के इक्वल नहीं होगा, और यहाँ पर सर q का मान जीरो आ रहा है, मतलब कि अंश और हर लिखा है तो हर में सर जीरो आ रहा है। हर में जीरो जब आ जाता है तो ये एक अपरिभाषित संख्या हो जाती है, अपरिभाषित, अनडिफाइन हो जाती है, अपरिभाषित संख्या। इस अपरिभाषित संख्या के बारे में आप इलेवेंथ में जब पहुंचोगे, टेंथ पास आउट होने के बाद, इस जीरो की जब बात आएगी तो वहां पर इसको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ोगे कि क्यों यह अपरिभाषित हो जाती है, इसका क्या मतलब है, इन सब चीजों के बारे में आप इलेवेंथ में जानोगे। अभी आप टेंथ में इतना जानो कि अगर हर में जीरो आता है तो वो अपरिभाषित होती है, उसकी वैल्यू नहीं ज्ञात की जा सकती, उसे अनडिफाइंड वैल्यू बोलते हैं। तो इसलिए हम बोलते हैं कि यहां पर क्यू का मान जो होगा वो जीरो नहीं हो सकता, तो क्यू का मान जीरो नहीं हो सकता, लेकिन पी बटे क्यू के रूप में जो संख्याएं लिखी जा सकती हैं वो परिमेय होंगी। अगर जैसे दो लिखा है तो क्या दो एक परिमेय संख्या है? हाँ सर है, क्योंकि दो के नीचे हम बटे में एक तो लगा ही सकते हैं, दो बटे एक लिख सकते हैं, पी बटे क्यू के रूप में क्यू का मान जीरो के इक्वल भी नहीं है, अतः यह परिमेय संख्या है, तो यहां से ये परिमेय संख्या हो जाएगी। एक बेसिक अंतर और निकल के आता है कि सर भिन्न संख्याएं और परिमेय संख्याओं में अंतर क्या होता है, क्योंकि भिन्न संख्याओं को, इनको भिन्न संख्याएं भी तो बोल सकते हैं, क्योंकि भिन्न संख्या क्या होती है? भिन्न संख्या वो संख्या होती है जिनको हम अंश बटे हर के रूप में लिख रहे होते हैं, या किसी चीज का टुकड़ा या हिस्सा बताने के लिए जो चीज में उपयोग की जा रही होती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लो हमारे पास एक रोटी है, ठीक, ये हमारे पास एक रोटी है, इसके हमने चार टुकड़े कर दिए, ठीक, ये एक दो तीन चार, चार बराबर बराबर टुकड़े कर दिए। एक रोटी थी, इसके चार हिस्से कर दिए, तो एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार, ये भी एक चौथाई भाग है, ये भी एक चौथाई भाग है, ये भी एक चौथाई भाग है, ये भी एक चौथाई भाग है। तो भिन्न संख्या और परिमेय संख्याओं में अंतर सिर्फ इतना है कि भिन्न संख्याएं हमेशा धनात्मक होती हैं, कभी ऋणात्मक नहीं होती। भिन्न संख्याएं हमेशा धनात्मक होंगी, कभी किसी चीज का हिस्सा या टुकड़ा बता रहे होगे, ऐसा तो होगा नहीं वो निगेटिव में कोई चीज है। जैसे हमारे पास ये हमारे पास पेन है, तो इसको हम दो भागों में तोड़ दें तो एक बटा दो एक भाग, एक बटा दो एक भाग, मतलब आधा और आधा जुड़कर क्या फिर से बन जाएगा एक। तो यहाँ पर जो भिन्न संख्याएं होंगी वो हमेशा पॉजिटिव होंगी। ये जैसे संख्याएं लिखी हैं ये भिन्न संख्याएं, लेकिन जैसे हम अगर हम ये भी लिख दें कि माइनस का दो बटे सात, तो ये भिन्न संख्या नहीं है, लेकिन एक परिमेय संख्या है। क्योंकि परिमेय संख्या में क्या बताया, परिमेय संख्या में सर एक चीज आपने बताई कि p बटे q के रूप में लिख सकते हैं और p q पूर्णांक होंगे, और p हमारे पास पूर्णांक है, माइनस का दो है, कोई दिक्कत नहीं, पूर्णांक में निगेटिव के पूर्णांक आते हैं, निगेटिव के नंबर्स आते हैं, इसलिए माइनस दो बटे सात जो है वो एक परिमेय संख्या है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं उसमें कि हमें दिख रहा है कि सर ये परिमेय संख्या है क्योंकि इसमें निगेटिव नंबर आ सकता है, लेकिन यह एक भिन्न संख्या नहीं है। पॉजिटिव की है तो भी परिमेय संख्या है, निगेटिव की है तो भी परिमेय संख्या है, लेकिन भिन्न संख्याएं हमेशा कैसी होंगी, धनात्मक होंगी, जबकि परिमेय संख्याएं धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकती हैं।
बेसिक अंतर है, ये अंतर स्पष्ट हो गया ना। कभी कभी बन जाता है क्वेश्चन कि सर ऐसी भिन्न संख्याएं भी तो लिख रहे होते हैं अंश बटे, तो बेसिक अंतर यही है कि वो हमारे पास धनात्मक होंगी भिन्न संख्याएं और परिमेय संख्याएं धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकती। मतलब सभी भिन्न संख्याएं परिमेय संख्याएं तो होंगी, सारी भिन्न संख्याएं परिमेय संख्याएं तो होंगी, किंतु सारी परिमेय संख्याएं भिन्न संख्याएं नहीं होंगी, क्योंकि वहां निगेटिव वाली जो संख्याएं होंगी वो भिन्न संख्याएं नहीं हो सकती। अब चलते हैं आगे अगले पार्ट पर। इसके बाद बचा हमारे पास अपरिमेय संख्याएं। तो अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं? बेसिक सी बात कि जिन संख्याओं को आप p बटे q के रूप में नहीं लिख सकते, जैसे अगर QC या T से भी कहीं QT भी लिखा होता है, Q के ऊपर C लिखा होता है, जिनको आप P बटे Q के रूप में नहीं लिख सकते हैं, जब नहीं लिख सकते हो तो उन संख्याओं को हम क्या बोलते हैं सर? अपरिमेय संख्याएं बोलते हैं। तो सर ऐसी कौन सी संख्याएं होती हैं जो अपरिमेय संख्या होती हैं? तो वो एग्जाम्पल के लिए जैसे रूट तीन, pi, root five, root two, dash dash dash. अब एक बेसिक सी बात, एक अंतर समझो, अपरिमेय संख्या एक ही बार में समझ में आ जाएगा। एक बेसिक सी बात समझो, इसको हटाते हैं, फिर से लिखते हैं। अपरिमेय संख्या एक बार समझ लेते हैं क्योंकि इसमें टॉपिक भी है पूरा अपरिमेय संख्याओं के बारे में, तो समझ लेते हैं कि क्या है अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या, इसे इर्रेशनल नंबर बोलते हैं। परिमेय संख्याओं को रेशनल नंबर, अपरिमेय संख्याओं को इर्रेशनल नंबर। ठीक, तो अपरिमेय संख्याओं को क्यूसी या टी से दर्शाते हैं। आपने एक चीज पढ़ी थी जब आप नाइन्थ में थे, तो आपको एक चीज बताई गई थी कि पाई एक अपरिमेय संख्या है, बताई गई थी, और 22 बटे जो सात हम इसका मान ले लेते हैं वो एक परिमेय संख्या है। इन दोनों से ही दोनों में अंतर समझ में आ जाएगा। ये बात आपने पढ़ी थी कि पाई एक अपरिमेय संख्या है और बाईस बटे सात एक परिमेय संख्या है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि बेटा पाई की जो वैल्यू आप एग्जैक्ट वैल्यू जो ये लेते हो ना 3.14 जो मान लेते हो कि जब भी मान रख रहे होते हो 3.14 या बाईस बटे सात रख रहे होते हो, तो 3.4 पाई का एग्जैक्ट मान नहीं है। अभी तक पाई का एग्जैक्ट मान निकाला ही नहीं गया, पाई का एग्जैक्ट मान अंत ही नहीं होता। ये 3.14159267 डैश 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 ऐसे ही अनंत तक चला जाता है। ये पूरा बोर्ड भर जाएगा, ऐसे हजारों बोर्ड भर जाएंगे, लेकिन इसका कभी मान अंत ही नहीं होता। जो पाई का मान हम 3.14 लेते हैं वो सिर्फ कैलकुलेशन और गणना के लिए लेते हैं कि 3.41 लिख लो या बाईस बटे सात लिख दो, ये दोनों की वैल्यू है, क्योंकि बाईस बटे सात में बाईस में सात का भाग करोगे यही 3.14 आ जाएगा। इसलिए इसको p बटे q के रूप में लिखा जा सकता है, क्योंकि यहां से दशमलव हटा के इसको बाईस बटे सात लिखा जा सकता है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं? परिमेय संख्या बोलते हैं, क्योंकि इसको p बटे q के रूप में लिखा जा सकता है। यहां दशमलव हटा के हमें पता है कि सर दशमलव हटाएंगे तो नीचे दो जीरो लग जाएंगे, लेकिन हमें यहां पता ही नहीं है इसके बाद कितने अंक हैं। अगर हम ये दशमलव हटाते हैं तो हमें नीचे पता ही नहीं है कितने जीरो लगाने हैं, तो उसको p बटे q के रूप में हम लिखेंगे कैसे?
अगर किसी संख्या को p बटे q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, मतलब कि वह संख्या अपरिमेय है। इसलिए पाई को हम अपरिमेय बोलते थे, जबकि तीन बटे, तीन दशमलव एक चार या बाईस बटे सात को हम एक परिमेय संख्या बोल देते थे, क्योंकि जिन संख्याओं को आप दशमलव के हटाकर नीचे जीरो लगा के उसको अंश बटे हर के रूप में बना दोगे या p बटे q के रूप में बना दोगे तो वो तो परिमेय हो जाएगी, लेकिन जिनको नहीं बना सकते वो अपरिमेय रहेगी। ऐसे ही हमारे पास रूट टू जो आप लिखते हो इसकी वैल्यू भी नहीं कभी अंत होती है, one point four one four dash dash. ऐसे ही आप रूट थ्री लिखते हो, इसकी वैल्यू भी नहीं अंत होती, one point seven three two dash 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 अनंत तक चली जाती है, लेकिन ये वैल्यू कभी भी अंत नहीं होती है, इसलिए इन्हें क्या बोलते हैं, अपरिमेय संख्याएं बोलते हैं। बात समझ में आई? तो अपरिमेय संख्याएं कौन सी होती हैं, जिनको p बटे q के रूप में नहीं लिखा जा सकता। ये हो गए संख्याओं का वर्गीकरण। इन्हीं संख्याओं के पिताजी जो हैं वो हैं वास्तविक संख्याएं, जिन्हें हम रियल नंबर बोलते हैं, आर से डिनोट करते हैं। इन्हीं के पिताजी हैं, इन्हीं सभी संख्याओं के पिताजी हैं, इन्हीं संख्याओं के अंदर ही सारी संख्याएं आती हैं। तो वास्तविक नंबर कौन से होते हैं, जब सारी परिमेय सारी अपरिमेय संख्या मिला दो, मतलब माइनस अनंत से प्लस अनंत तक कोई भी संख्या आप ले लो तो वो वास्तविक संख्याएं हो जाती है। मतलब कि परिमेय प्लस अपरिमेय दोनों प्रकार की संख्याएं मिला दो, क्योंकि परिमेय में तो ये संख्याएं आ गई, अपरिमेय का तो कोई प्रकार है नहीं, तो परिमेय में सारी ये आई गई, अपरिमेय दोनों के समूहों को मिला दो तो वो वास्तविक संख्याएं बन जाती है, जिन्हें हम real numbers बोलते हैं। कि वास्तविक संख्याएं वो संख्याएं होती है जब परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के संयोग से जो संख्याएं बनती है, इनके समूह के जो संख्याएं बनती हैं उनको ही हम वास्तविक संख्याएं बोलते हैं, real numbers बोलते हैं। यही हमारा चैप्टर का नाम है। तो ये इसलिए मैंने थोड़ा शॉर्ट में रिवाइज करा दिया क्योंकि बीच-बीच में हम इस चीजों का यूज लेते रहेंगे तो उसका हम योग करेंगे। अब सबसे बड़ी चीज इसमें तीन चीजें और रहती हैं हमारे पास प्राकृत संख्याओं के अंदर। कौन-कौन सी? एक रहती है भाज्य संख्या, एक अभाज्य संख्या जिसका हम बहुत ज्यादा उपयोग करने वाले हैं इस पूरे चैप्टर में, और रहती है फिर सहअभाज्य संख्या। तीन प्रकार की और इन्हीं प्राकृत संख्याओं के अंदर संख्याएं आती हैं, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या और सहअभाज्य संख्या। तो भाज्य संख्याएं क्या होती है, इसको भी थोड़ा शॉर्ट में रिवाइज कर लेते हैं, फिर अपना ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। भाज्य संख्याएं सर कौन सी संख्याएं होती हैं? सर भाज्य संख्याएं वो संख्याएं होती हैं, अगर भाज्य संख्याओं की बात करें, कि जो स्वयं से विभाजित हो जाए, एक से विभाजित हो जाए और कम से कम किसी एक अन्य संख्या से और विभाजित हो जाए तो उन्हें हम भाज्य संख्याएं बोलते हैं। क्या बोला मैंने? भाज्य संख्याओं की अगर हम बात करें सर, भाज्य संख्याओं में आपने बोला कंपोजिट नंबर जिन्हें बोलते हैं, कि जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने एक कोई संख्या ले ली, जैसे कि मैंने चार ले लिया, तो क्या होना चाहिए? स्वयं से विभाजित होनी चाहिए, खुद से विभाजित होनी चाहिए। तो चार, हाँ खुद से तो विभाजित है, चार एकम चार। दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि ये एक से भी विभाजित होनी चाहिए, एक से भी विभाजित है, एक से तो सारी संख्याएं विभाजित होती, एक चौको चार, कोई दिक्कत नहीं। तथा एक अन्य संख्या से विभाजित होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट बात कि एक अन्य संख्या से और विभाजित होनी चाहिए, ये दो से भी विभाजित है, दो दूना चार हो जाता है। तो यहां में दिख रहा है कि चार एक जो है वो कंपोजिट नंबर है, एक भाज्य संख्या है, क्योंकि खुद से विभाजित है, एक एक से विभाजित है और किसी एक अन्य संख्या से भी विभाजित है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप कुछ भी ले सकते हो, आठ ले लो, आठ खुद से विभाजित है, आठ एक से भी विभाजित है, सर आठ जो है वो दो से भी है, चार से भी है, छह, दो से और चार से तो है ही, मतलब दो किसी एक अन्य संख्या से हो जाए, दो से हो रही है ठीक है, चार से भी हो रही तो अच्छी बात है, चार से भी हो जाती है, एक से ज्यादा हो सकता है, लेकिन एक संख्या से कम से कम ऐसी होनी चाहिए जिससे एक अन्य संख्या से भी वे विभाजित हो जाए। तो इन्हें क्या बोलते हैं? भाज्य संख्याएं बोलते हैं। अब बात कर लें अगर अभाज्य संख्याओं के बारे में कि अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं। अभाज्य संख्याएं, तो अभाज्य संख्याएं वो संख्याएं होती हैं, प्राइम नंबर्स बोलते हैं। अब इसी में बात आ जाओ, अभाज्य संख्याएं कौन सी? अभाज्य संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो खुद से विभाजित हो और एक से विभाजित हो, इसके अलावा और किसी से विभाजित नहीं हो, खुद से और एक से, बस, और किसी से नहीं। जैसे कि दो, दो अगर देखा जाए खुद से विभाजित है, दो एकम दो। अगर दो देखा जाए एक से विभाजित है, एक दूना दो। और किसी संख्या से क्या दो विभाजित है? नहीं विभाजित है। और कोई आ जाओ, तीन ले लो सर, तीन खुद से विभाजित है, तीन एकम तीन। तीन सर अगर देखा जाए तो एक से विभाजित है, एक तिरका तीन, ठीक है। पांच ले लो सर, पांच हमें दिख रहा है कि पांच सर खुद से विभाजित है, पांच एकम पांच, पांच सर एक से विभाजित है, पांच, बस कोई दिक्कत नहीं। तो दो हो गई, तीन हो गई, पांच हो गई, सात हो गई, नौ नहीं होगी, क्योंकि नौ देखोगे तो नौ देखो खुद से विभाजित है, एक से विभाजित है और तीन से भी विभाजित है, तीन त्रिका नौ, तो वो भाज्य संख्याओं में आ जाएगी। किसी भी एक अन्य संख्या से विभाजित हो गई तो वो भाज्य में आ जाएगी। नौ के बाद नहीं, नौ नहीं लेंगे तो ग्यारह आ जाएगी, तेरह आ जाएगी, तो वो क्या हो जाएंगी? अभाज्य संख्या हो जाएंगी। दो पांच, दो तीन पांच सात ग्यारह तेरह ऐसे ही चलेंगे तो वो क्या आ जाएंगी? अभाज्य संख्या। इसके बाद आता है सह अभाज्य संख्याएं, को प्राइम नंबर। तो सह अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं? को प्राइम नंबर्स। सह अभाज्य संख्याएं वो होती हैं, ये इसमें क्या होगा, इसमें हमेशा दो संख्याओं की बात हो रही होगी, दो ऐसी संख्याएं ली जाएंगी जिनका क्या हो, दो अभाज्य संख्याएं होंगी जिनका एचसीएफ जो होगा वो हमेशा एक होगा, हमेशा उसका एचसीएफ आएगा। ये दो संख्याओं का युग्म होगा। जैसे कि अगर हम पांच कॉमा सात ले लें, पांच कॉमा सात ले लें, मतलब पांच के साथ सात का हमने एचसीएफ लिया, सबने निकाला है बचपन में भाग विधि से, पांच एकम पांच, बचा कितना दो, फिर दो में इससे भाग, दो पंच, दो दूना चार, फिर कितना बचा एक, ये एक दूना दो, तो कितना बचा नीचे जब तक जीरो ना आ जाए, तो यहाँ पर कितना हो गया, ये सर एचसीएफ हो गया। ये तो निकालते थे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो एचसीएफ जब तक जिन संख्याओं का, जिन दो संख्याओं का एचसीएफ वन होता है या दो, जिन दो अभाज्य संख्याओं का एचसीएफ एक होता है, उनको हम क्या बोलते हैं, सह अभाज्य संख्याएं बोलते हैं। सिंपल, उसका उभयनिष्ठ जो गुणनखंड होगा वो एक होगा, एक ही उभयनिष्ठ गुणनखंड आएगा, बाकी और कुछ नहीं होने वाला, यही बात बोल सकते हो। तो उन्हें क्या बोलते हैं, सह अभाज्य संख्याएं बोलते हैं। ये बेसिक बेसिक हम लोगों की बात हो गई संख्याओं के परिचय के बारे में, जो कि हमारे पास वास्तविक संख्याओं के सारी अंदर ये सारी संख्याएं आती हैं। बस इतनी सी ही हमें वास्तविक संख्याओं के बारे में बात करनी थी, जो हमने समझ ली। इसका अभी तक अभी कोई चैप्टर में इसका मतलब क्लास टेंथ में आप देखोगे तो वहां पर इससे कोई क्वेश्चन नहीं, इससे कोई क्वेश्चन नहीं बनने वाला, लेकिन ये टर्म हमारे बीच बीच में यूज होते रहेंगे, इसलिए मैंने शॉर्ट में रिवाइज करा दिया। नाइन्थ में पढ़े भी होंगे सब लोग, लेकिन हल्का सा रिवीजन हो गया ताकि सभी लोगों को सारी चीजें क्लियर हो जाए, जब मैं बीच में बोलूं तो उसे सोचना ना पड़े। अब चलते हैं अपने पहले टॉपिक पर, जो एक्चुअल टॉपिक हमारा क्वेश्चन का है कि अंक गणित की आधारभूत प्रमेय क्या है। उसी का ये स्टेटमेंट लिखा है, the fundamental theorem of arithmetic. तो फंडामेंटल थ्योरम क्या है अर्थमेटिक की, उसकी बात को पहले पढ़ लेते हैं क्या बोलना चाह रहा है, फिर हम समझ लेंगे सरल भाषा में। लिखा तो बहुत गंदा है, पढ़ते हैं। कह रहा है कि अंक गणित की आधारभूत प्रमेय के अनुसार प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में गुणनखंडित किया जा सकता है। कह रहा है कि प्रत्येक भाज्य संख्याओं को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में उसे गुणनखंड किया जा सकता है, उसके फैक्टर्स किए जा सकते हैं, ठीक, कोई बात नहीं। तथा यह गुणनखंड अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय होता है। नीचे वाली लाइन थोड़ी सी गंदी लिखी है कि गुणन क्या लिखा कि यह गुणनखंड अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय होती है। समझते हैं कि ये क्या कहना चाह रहे हैं, इसका मतलब क्या है जो इसने लिख दिया ये सब। पहली बात तो ये कि जैसे कि कोई एक भाज्य संख्या ले लेते हैं, कह रहा है प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं का एक गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। कोई भी एक भाज्य संख्या ले लेते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम ले लें, मान लो हमने 18 लिख लिया, 18 एक भाज्य संख्या है, ठीक, इसको हमने लिखा, इसको हमने क्या किया, अभाज्य गुणनखंडों के रूप में व्यक्त किया। 18 को हम लिख सकते हैं दो गुणे तीन गुणे तीन, दो तिया छह तिया अठारह, अठारह को हम लिख सकते हैं ना, अभाज्य गुणनखंड है, दो तीन तीन ये सारे अभाज्य संख्याएं हैं, तो इनको हमने अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त किया। तो पहली स्टेटमेंट जो लिखा इसने, पहली लाइन में जो लिखा उसका मतलब यही है कि आप जो ये 18 है ये क्या है, भाज्य संख्या, ये क्या है, अभाज्य संख्या। तो प्रत्येक भाज्य संख्या को हम अभाज्य संख्याओं के रूप में गुणनखंडित कर सकते हैं, प्रत्येक भाज्य संख्या को। फॉर एग्जाम्पल आगे दूसरा ले लेते हैं, मान लो हमने 15 लिखा, एक भाज्य संख्या है 15, 15 का अगर हम गुणाखंड करें तो क्या आ जाएगा, तिरपटी पंद्रह, तीन गुणे पांच हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो सबसे बेसिक जो पहली लाइन इसने यही लिखी कि कोई भी भाज्य संख्याएं ले लें, ये हमारे पास क्या है, भाज्य संख्या है, ये आपको पता है कि ये भाज्य संख्या है, ये अभी बात हम लोग कर चुके हैं। इनको हम अभाज्य गुणनखंडों के रूप में क्या कर सकते हैं, विभक्त कर सकते हैं। ये जो हमने गुणनखंड लिखे हैं ये कौन सी संख्या है, अभाज्य संख्याओं के रूप में ये गुणनखंड हमने विभक्त किए। इसके बाद इसने जो अगली लाइन में लिखा, इसका मतलब सिर्फ ये है कि जैसे हमने 18 के ये जो गुणनखंड किए हैं ना, ये 2 3 और 3 जो हमने लिखा है ना, ये किसी और अन्य संख्या के गुणनखंड नहीं होंगे, अद्वितीय क्रम में है। मतलब अद्वितीय ये यूनिक है, इसके जैसा और कोई भी ऐसी संख्या, अगर 2 3 3 ये लिखा गया है तो ये केवल 18 के ही गुणनखंड है, ना कि 15 के हो जाएंगे। 15 के कौन है, 3 और 5, और 15 के जो है वो 18 के नहीं हो जाएंगे। तो मतलब ये है कि जो भी हम गुणनखंड करेंगे वो एक उसी का रहेगा, मतलब उसके अलावा किसी और अन्य संख्या का गुणनखंड नहीं हो सकता कि अगर हम 18 का कोई और गुणनखंड कर सकते, यही एक अभाज्य गुणनखंड होगा। और इस ये गुणनखंड जो है ये सिर्फ 18 का है, किसी और अन्य संख्या का नहीं हो सकता। तो बेसिक बात ये दूसरी लाइन में यही समझाना चाह रहा है कि इनके जो आने वाले क्रम है ना वो अद्वितीय है, ये संख्याएं जो है वो अद्वितीय है, यूनिक है कि ये जो गुणनखंड हमने फैक्टर किए हैं वो सिर्फ 18 के हैं, ये गुणनखंड जो किए हैं वो हमने 15 के किए हैं, किसी और के कर लो, मान लो 12 के करते हैं, 2 दूना 4 तिया 12, तो 2 गुणे 2 गुणे 3, तो केवल 12 के ही ये गुणनखंड होंगे, किसी अन्य संख्या के ये गुणनखंड नहीं हो सकते। तो एक मोटी मोटी बात आप इतनी याद रखो कि प्रत्येक भाज्य संख्या को हम अभाज्य गुणनखंडों के रूप में विभक्त कर सकते हैं और कोई भी यूज नहीं। इसका यूज क्या है वो हम आगे अभी सीखेंगे। इसका यूज सिर्फ दो ही चीजें में है कि इसका यूज हम किस में करेंगे, एक तो हम एचसीएफ निकालने में करेंगे जिस पर प्योर श्योर शॉर्ट क्वेश्चन है, एलसीएम में करेंगे। एक तो हम एचसीएफ में करेंगे मासापा और लासापा, लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक निकालने में हम क्या करेंगे, इसका बेसिक उपयोग करेंगे। और एक क्वेश्चन पक्का है, उससे आना ही है, 2 नंबर कंफर्म है, उसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई उसमें सोचना ही समझना नहीं है। एक क्वेश्चन पक्का है जो आपके बोर्ड एग्जाम में रखा होगा, जो मांगे का टॉपिक यहां से पढ़ने वाले। ठीक, आधारभूत प्रमेय समझ में आ गई कि इसके गुणनखंड कर सकते हैं और जो ये गुणनखंड है वो केवल इसी का है, किसी अन्य संख्या का नहीं हो सकता। बस इतनी मोटी मोटी बात वो बताना चाह रहा है। ठीक, चलते हैं अब कैसे क्वेश्चन में इसका उपयोग लेंगे, कैसे क्वेश्चन में हमें करना है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एक मन से अपने क्वेश्चन पहले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक उदाहरण लिया, मान लो हम अभाज्य गुणनखंड निकालना चाहते हैं, एचसीएफ एलसीएम निकालना चाहते हैं अभाज्य गुणनखंड विधि से। कैसे, मान लो हम 6 और 18 अभी ले लेते हैं। 6 और 18 के हम क्या करते हैं, एचसीएफ और एलसीएम निकालना है हमें। 6 और 18 का एचसीएफ और एलसीएम निकालना है, लासा निकालना है और मासा निकालना है अभाज्य गुणनखंड विधि से। इस टाइप का क्वेश्चन बनता है और सिंपल क्वेश्चन है, आराम से हो जाएगा। कैसे करते हैं, बचपन में सर हमने सीखा था, ये तो बहुत दिन से सीख रहे हैं कि 6 के जब हमें गुणनखंड करने होते तो तुम ऐसे करते थे, 2 से पहले सबसे छोटी अभाज्य संख्या देखते थे किसमें भाग जा रहा है सबसे छोटी वाली से, तो सर 2 से जा रहा है। बचपन की याद आ रही कि 2 3 6, फिर 3 एकम 3, तो कितने गुणनखंड हो गए सर, 2 गुणे तीन, ठीक। ऐसे ही सर जब हमें अठारह का करना है तो अठारह का कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सर दो, दो नवा अठारह, फिर तीन, तीन त्रिका नौ, फिर तीन, तीन एकम तीन, तो सर ये हो गया दो गुणे तीन, तीन कितने बार आ रहा है, दो बार, एक और दो, तो तीन की घात दो। तो ये हमने क्या कर लिए, इनके अभाज्य गुणनखंड कर लिए। घात लिखना समझ में आ रहा है ना कि ये दो बार रिपीट हो रहा है, इसलिए तीन की घात दो लिख लिया। दो गुणे तीन गुणे तीन ही वो एक प्रकार से लिखा है, बस तीन की घात दो का मतलब यह है कि दो बार तीन यहां पर रिपीट हो रहा है। अब इसको देख के एचसीएफ और एलसीएम लिखना कैसे, वो छोटी सी बात समझ लेते हैं। एचसीएफ क्या होता है, इधर लिख लेते हैं, इसको हटा रहे हैं। एचसीएफ क्या होता है, एचसीएफ है जो सबके पास है। क्या लिखना है एचसीएफ में, क्या होगा, सबके पास जो हमारे पास हो, सबके पास मतलब जो सब में कॉमन हो, या सबके पास हो या सब में कॉमन हो। जैसे दो यहां पर भी है, दो यहां पर भी है, दो सबके पास है, इसके पास भी यहां से और भी संख्याएं हो सकती है, जैसे छह, अठारह, चौबीस, कुछ भी और अन्य संख्याएं हो सकती है, उनका एचसीएफ एलसीएम हो सकता है। तो जो सबके पास हो, मतलब इसके पास भी हो, इसके पास भी हो, इसके पास भी हो, इसके पास भी हो, मतलब यह है कि दोनों में कॉमन हो। तो यहां लिख लो जो सबके पास हो, जो सबके पास हो, ठीक। तो सबके पास क्या है, इसका हम पहले एचसीएफ लिख रहे हैं। सर सबके पास दो है और तीन है। अब बात आ गई घात की, जैसे ये घात लगाई है यहां पर, तो घात कैसे लगानी है, घात हमें न्यूनतम घात के साथ देनी, जिसकी सबसे न्यूनतम घात हो, सबसे कम घात हो, न्यूनतम घात, न्यूनतम घात के साथ। सबके पास होने का मतलब है जो सभी में कॉमन हो। सर दो यहां पर भी था, यहां भी था तो लिख लिया, तीन यहां पर भी था, यहां पर भी था तो लिख लिया। सबसे न्यूनतम घात दो की कितनी है सर, एक है, यहां पर भी एक है तो दो की घात एक, यहां पर एक है, यहां पर दो, तो कौन कम है, एक, तो यहां से एचसीएफ क्या आ जाएगा, दो तीन छह। इसी प्रकार एलसीएम लिखते हैं। एलसीएम कैसे लिखेंगे, एलसीएम सर जब लिखेंगे, एलसीएम जो होंगे वो क्या होंगे, सारे अभाज्य गुणनखंड, सब कुछ लिख लेंगे, जितने हैं सारे अभाज्य गुणनखंड लिख लेंगे, सारे अभाज्य गुणनखंड, अभी समझ में आ जाएगा, सारे अभाज्य गुणनखंड, ठीक। यहां पर घात की बात आएगी तो अधिकतम घात के साथ, जैसे वहां न्यूनतम था, यहां पे सबसे अधिकतम घात के साथ। सारे अभाज्य गुणनखंड का मतलब क्या है, दो है एक तो, मतलब कॉमन हो ना उससे नहीं लेना देना, दिख रहा है हमें दो है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी तीन है, कोई दिक्कत नहीं, एक बार लिखना है तो दो और तीन हमने लिख लिया। और अधिकतम घात का मतलब क्या है कि यहाँ पर भी घात एक है, यहाँ पर भी एक है, मतलब एक ही लगा लो। यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो, हमें अधिकतम लगानी है, यहाँ पर कितनी हो गई दो, तो यहाँ पर दो, तो सिंपल कितना हो जाएगा तीन त्रिका नौ दूना अठारह। तो यहाँ से हमारे पास क्या निकल आया, ये एचसीएफ निकल आया, ये एलसीएम निकल आया। तो इस प्रकार से हम क्या करेंगे, किन्हीं भी संख्याओं का, यहाँ पर ये दो संख्याएँ हमने ली थी, ऐसे चार, दस, बीस, पचास कितनी भी हो, आपको यही मेथड फॉलो करना है। पहले उनके अभाज्य गुणनखंड कर लो। एचसीएफ के लिए क्या देखना है कि जो सबके पास हो, मतलब जो सब में कॉमन हो, दो दो, यहाँ पर भी तीन तीन, दोनों में कॉमन था दो और तीन, तो दोनों में दो और तीन लिख लिया। घात कैसे लगानी है सर, एचसीएफ में सबसे न्यूनतम घात लगानी, जो इन सब में न्यूनतम हो। तो न्यूनतम यहाँ पर दो की घात कितनी है, एक, तीन की घात सर न्यूनतम कितनी है, यहाँ पर भी सर एक है घात, यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर भी एक है, सर एक है इसलिए एक, तो दो तीन छह। ऐसे एलसीएम में दो की घात एक और तीन की घात कितनी लग जाएगी दो, क्योंकि यहाँ पर अधिकतम घात हमें लगानी होती, तो तीन त्रिका नौ दूना अठारह, तो एचसीएफ हो गया हमारे पास अठारह और एलसीएम हो गया हमारे पास कितना सर, एलसीएम हो गया हमारे पास अठारह, एचसीएफ हो गया छह और एलसीएम हो गया हमारे पास अठारह। यहां से एक इंपॉर्टेंट सूत्र भी निकल के आता है, एक इंपॉर्टेंट रिलेशन भी निकल के आता है एचसीएफ और एलसीएम में। क्या है वो रिलेशन, अगर ध्यान से समझो कि एचसीएफ और एलसीएम में हमारे पास रिलेशन क्या है, दोनों में संबंध क्या है, तो एक छोटी सी बात यहां से निकल के आती है कि किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांक संख्याओं का ए और बी, ए और बी संख्याएं कौन सी, जैसे ये हमने छह और अठारह लिया, तो ए और बी क्या होगा, एचसीएफ ऑफ ए बी, अगर हम एचसीएफ और उन दोनों संख्याओं का एचसीएफ और उन दोनों संख्याओं का एलसीएम का गुणा कर दें तो वो दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर होगी। देखें कैसे होगी, जैसे हमने यहां पर ए का मान कितना लिया था पीछे वाले क्वेश्चन में, सर पीछे वाले क्वेश्चन में ए का मान आपने छह लिया था, बी का मान कितना लिया था सर, बी का मान हमने अठारह लिया था, मतलब दो संख्याएं धनात्मक पूर्णांक है हमारे पास, तो हमने धनात्मक पूर्णांक छह और अठारह लिए थे। तो सर एचसीएफ ऑफ छह और अठारह इसका हम गुणा करेंगे सर, अगर एलसीएम ऑफ छह और अठारह के साथ, तो ये क्या होने वाला है, ये दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर होगा, मतलब ए गुणा बी, ए गुणा बी मतलब ए की वैल्यू क्या है सर छह और बी की वैल्यू क्या है अठारह। सर एचसीएफ छह और अठारह का कितना आया था सर छह, एलसीएम कितना आया था सर अठारह, और ये बराबर है छह गुणे अठारह के। दिख रहा है सर बराबर है, दिख रहा है ना कि ये बराबर है कि छह गुणे अठारह इधर भी है, छह गुणे अठारह भी है, दोनों की वैल्यू सेम आने वाली है। तो यही एक इंपॉर्टेंट संबंध भी यहां से निकल के आता है कि किन्हीं भी दो संख्याओं का जब हम एचसीएफ और एलसीएम ले रहे होते हैं, जो धनात्मक पूर्णांक होते हैं, तो उन दोनों धनात्मक पूर्णांकों का जब गुणनफल करेंगे तो उन दोनों के एलसीएफ और एचसीएफ का जो गुणनफल होगा, एलसीएम और एचसीएफ का जो गुणनफल होगा उसके बराबर आएगी। कोई भी आप दो संख्याएं धनात्मक पूर्णांक ले सकते हो, ट्राई कर सकते हो। अभी इस पर हम क्वेश्चंस लगाएंगे और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये बेटा, इस पर पक्का एक क्वेश्चन है, और बहुत सिंपल क्वेश्चन बनता है, अभी देखेंगे किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं और आएगा इसी बस इस रिलेशन के माध्यम से, इस संबंध के माध्यम से। इंपॉर्टेंट रिलेशन है, नोट करते चलो, प्रॉपर नोट्स बनाते चलो और एक बार रिवाइज कर लेना, पूरा चैप्टर आपको फिनिश हो जाएगा अच्छे से, सारे लोगों के अच्छे से समझ में आ जाएगा, कोई डाउट नहीं रहेगा, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं रहेगा जो आपको लगेगा कि सर ये पार्ट हमसे स्किप हो गया है। चले फिर आगे, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं, किसी को कोई यहां तक कोई डाउट तो नहीं कि सर क्या चल रहा है, कुछ भी सर मजाक चल रहा है, समझ ही नहीं आ रहा है, कुछ ऐसा कुछ तो नहीं फील हो रहा है किसी को कि कुछ भी बोल रहे हैं सर आप, पता ही नहीं चल रहा है। सबको क्लियर है ना सारी चीजें, यहां तक कोई डाउट तो नहीं? चले फिर आगे। ये हमारे पास पहला पार्ट हुआ जो हमारे पास अंक गणित की आधारभूत प्रमेय का पार्ट। अब इस पे क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, तो एग्जांपल हमने अपने मन से लिए थे, अब बुक से कुछ एग्जांपल करते हैं अपनी NCERT बुक से, ताकि अच्छे से कुछ और कॉन्सेप्ट हम लोग क्लियर कर सकें। ठीक है, बोर तो नहीं हो रहा यार कोई, बता देना यार किसी को बोरिंग तो नहीं लग रही। और क्लास को यार सारे लोग लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, जो भी आपके टेंथ में दोस्त हैं, कहीं भी पढ़ते हैं आपके आसपास, उनको शेयर कर देना, उनको बता देना। और कैसी लग रही है क्लास वो जरूर हमको कमेंट करके बताते रहना, ताकि हम आपको आगे आने वाले जो चैप्टर्स हैं उसके लिए हम आपको पहले से ही बता सके, या आपको कौन सा One Shot अगले चैप्टर में चाहिए अगले लेक्चर में, वो भी हमें कमेंट करके बता देना। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगला One Shot आपको कौन सा चाहिए। अभी तुमने पहला लिया है, वो मैंने अपने मन से लिया है। अब आप लोगों की इच्छा क्या है कि सर हमें इस One Shot का, इस चैप्टर का One Shot और दे दीजिए, इसमें थोड़ा सा डाउट है, तो वो डाउट एकदम खत्म हो जाएगा। इस चैप्टर को आप देखिए, ध्यान से देखते चलिए पूरी क्लास, पूरा फील आ जाएगा, पूरा समझ में आ जाएगा, एक एक क्वेश्चन कराएंगे, सारे टाइप के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। बैठे रहिए आसानी से, बस ज्यादा बोर ना होइएगा, सब चीजें मैं क्लियर कर दूंगा। ठीक है, चलते हैं फिर आगे। आप क्वेश्चंस पर आते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो पहला क्वेश्चन मैंने लिया, कुछ एग्जांपल्स लिए हैं, वो देखो एग्जाम्पल क्या कह रहा है कि 6 और 20 के अभाज्य गुणनखंड विधि से एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए। इसके तो सर हम सहसा हो गए, अभी तो हम निकाले थे, वैसे ही निकालेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 6 के निकालने, 6 के निकाल लेते हैं सर, वैसे ही करेंगे। 6 2 3 6, 3 एकम 3, तो सर आ गया 2 गुणे 3, दोनों की घात 1 है, कोई दिक्कत नहीं। 20 का तो 20, 2 से सर काटा 10, फिर 2 से काटा 5, फिर 5 से काट दिया 5 एकम 5, कोई दिक्कत नहीं। तो यहां से हमारे पास कितना आ गया, ये आ गया 2 गुणे 2 गुणे 5, 2 दूना 4 पंचे 20, 2 गुणे 2 गुणे 5। तो इनको घात के रूप में लिख लेते हैं, क्या दिक्कत है, कैसे घात के रूप में सर, 2 गुणे 5 और 2 कितने बार आया सर, 2 बार, तो 2 की घात 2 गुणे 5, घात के रूप में लिखने में आसानी रहती है। तो 2 की घात 2 गुणे 5, 2 की घात 2 क्यों सर, यहाँ पे 2 जो है वो 2 बार रिपीट हुआ था, इसलिए 2 की घात हमने 2 लगा दी। ये रफ का वर्क है, ये हमें एग्जाम करते टाइम आप ऐसा ना करिएगा कि आप कॉपी पे लिखो, नहीं, इसको रफ पे कर लीजिएगा। रफ पेज आप बना लीजिएगा, एक पेज आप अपना लिख लीजिएगा, स्टार्टिंग में ही बीच में कोई रफ पेज बना लीजिएगा साइड में, और उस पर सारी कैलकुलेशन करते रहिएगा। हर पेज में नहीं रफ बनाइएगा साइड में, एक पेज पे बनाइएगा और उस पेज में ऊपर आप रफ डाल दीजिएगा और जब आपका एग्जाम पूरा फिनिश हो जाए तो उस पेज को आप बीच से ऐसे काट दीजिएगा, ऊपर रफ लिखा रहने दीजिएगा, ठीक, ऊपर रफ लिख दीजिएगा। और कैलकुलेशन वाला जितना पार्ट है वो रफ वाले पार्ट में करते हैं ना, क्योंकि बाकी का भी जो चेक करे आपका एग्जामिनर वो एकदम साफ साफ समझता रहे कि आपने क्या क्या स्टेप्स लिखे। जब भी आप फार्मूला लगा रहे हैं तो आपने साइड में अपना ब्लैक पेन या दूसरे पेन से किसी का यूज करके आपने क्या किया, लिख दिया एक ब्रैकेट लगा के कि हमने यहाँ पर ये फार्मूला यूज किया है। सिंपल वो फार्मूला लिख दिया, आगे की स्टेप लिख दी, ताकि एग्जामिनर को एकदम क्लियर हो जाए जब वो आपकी कॉपी चेक कर रहा हो कि नहीं उसने कहीं से ऐसा नहीं कि नकल अकल करके कहीं से कुछ लिख दिया है, उसको ये फार्मूला आता था उसलिए उसलिए उसने प्रैक्टिस की है और उसी के अनुसार उसका आगे का क्वेश्चन सॉल्व किया है। तो वो सब चीजें हमें साथ साथ स्टेप वाइज लिखते रहने, उसी के मार्क्स मिलेंगे, उसी के हमें पूरे मार्क्स मिलने वाले हैं। और हम लोग तैयारी तो सौ की सौ में कर रहे हैं ना, हम लोग दो चार दस बीस पचास नंबर के लिए थोड़ा लड़ रहे हैं, तो हम लोग तो सौ में सौ की तैयारी कर रहे हैं, तो प्रॉपर वैसे ही लिखेंगे जैसे मैं बता रहा हूं वैसे ही लिखिएगा, फुल मार्क्स आने वाले हैं, ठीक है। चले फिर आगे, छह और बीस के हमने क्या किया, अभाज्य गुणनखंड तो सर कर लिए, ये बात तो क्लियर है। अब बात आती है एचसीएफ और एलसीएम की। पहले एचसीएफ लिखते हैं, एचसीएफ की बात करते हैं। तो एचसीएफ क्या होगा सर, मैंने बताया था एचसीएफ जो सबके पास हो, सबके पास क्या है, दो है, तीन तो नहीं है सबके पास, छह के पास तो तीन है लेकिन बीस के पास तीन नहीं है, पांच बीस के पास है लेकिन तीन के पास नहीं है। मतलब केवल यहां पर क्या है एचसीएफ में सर हमें दिख रहा है केवल दो है, क्योंकि दो इसके पास भी है इसके पास, जो सबके पास हो, मतलब जो सब में कॉमन हो, इसमें भी हो इसमें भी हो, तो इसमें केवल क्या कॉमन है, दो। और इसकी घात एचसीएफ में न्यूनतम घात के साथ, यहां पर दो की घात दो है, यहां पर दो की घात एक है, तो न्यूनतम घात क्या होगी, दो की घात एक, मतलब एचसीएफ आ गया दो। ऐसे हम एलसीएम निकालते हैं, ठीक, लासापा निकालते हैं। तो लासापा क्या आ जाएगा सर, लासापा जो हमारे पास है वो हमारे पास हो जाएगा जो सारे अभाज्य गुणनखंड, सारे अभाज्य गुणनखंड का मतलब हमने दो भी लिख लिया, तीन भी आया, तीन भी, ये नहीं जरूरी है कि इसके पास तीन नहीं है, ये सिर्फ एचसीएफ में देखना है, दो भी लिख लो, तीन भी लिख लो, पांच भी लिख लो, लिख लिया जो जो यूज हुआ यहां पर, दो तीन पांच, तो तीनों लिख लिए। अब सबसे अधिकतम घात के साथ चलो, दो की अधिकतम घात दो, ये दो है यहाँ एक, तीन की अधिकतम घात एक ही है, पांच की भी एक ही है, तो पांच की घात एक। तो हमारे पास यहां पर क्या आ गया, एचसीएफ जो आ गया वो आ गया तिरपटी पंद्रह और पंद्रह चौको साठ, क्योंकि दो दूना चार, तीन बारह, पंचे साठ, तो साठ हमारे पास क्या आ गया, साठ हमारे पास सर यहां पर देखें तो एलसीएम आ गया और एचसीएफ जो आ गया वो दो आ गया। कितना सिंपल क्वेश्चन है, दो नंबर यहीं से पक्के हो जाएंगे, बस इतना ही मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और बस आराम से पक्के हो जाएंगे। अगर उसने केवल एचसीएफ पूछा तो वो एक नंबर में पूछेगा, दोनों चीजें पूछ देगा तो दो मार्क्स में पूछेगा। दो मिनट, ये मुश्किल से बीस तीस सेकंड लगने हैं, क्वेश्चन का आंसर आपके सामने होगा और आपके मार्क्स पूरे पक्के हो जाएंगे। चलें आगे, तो ये हो गया पहले टाइप का क्वेश्चन जो अंक गणित की आधारभूत प्रमेय पर बनता है। इस प्रमेय का जो यूज है वो वही हम सीख रहे हैं, इस प्रमेय के अकॉर्डिंग क्या-क्या चीजें हम यूज करने वाले हैं वो हम यहां पर सीख रहे हैं। तो इस टाइप का एक पहला क्वेश्चन हो गया।
अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। दूसरे क्वेश्चन में सीखते हैं इस फार्मूले का उपयोग। ये अभी एक क्वेश्चन किया था, इस फार्मूले का उपयोग का एक क्वेश्चन करते हैं। क्या कह रहा दूसरा क्वेश्चन, यदि a बराबर आठ है, a मतलब समझ रहे हो, कोई धनात्मक पूर्णांक जो a और b की उसने बात की थी, कोई जरूरी नहीं यहाँ पर a लिखे, हो सकता वो t लिख दे, हो सकता वो r लिख दे, हो सकता वो q लिख दे, परेशान नहीं होना, जो भी लिख दे, बस बात हो रही धनात्मक पूर्णांक की। तो a बराबर हो गया आठ। HCF of A and B मतलब दो धनात्मक पूर्णांकों का एचसीएफ हमें चार दिया है। क्या क्या दिया है वो हम लिखेंगे, पहले दिया है, साइड में हम लिखेंगे पहले दिया है, ठीक, हमने दिया है लिखा। हमें क्या दिया है सर, ए बराबर तो आठ दिया है, हमें एचसीएफ ऑफ ए बी मतलब ए और बी कोई दो धनात्मक पूर्णांक है, इनका एचसीएफ हमें दिया है वो चार दिया है, कोई दिक्कत नहीं। एलसीएम ऑफ ए और बी मतलब हमें एलसीएम भी दिया है, लासा भी दिया है ए और बी का। ए और बी का हमें लासा कितना दिया है, ये सर हमें बारह दिया है, ये चार दिया है, ये बारह। इसके बाद हमसे कह रहा है कि अच्छा ऐसा करो, बी का मान आप बताओ, बी का मान आप ज्ञात करो। एचसीएफ का मतलब तो समझते हो ना, मासा की बात हो रही है, ठीक, ये लासा की बात हो रही है, शॉर्ट में ऐसे लिख देते हैं, ठीक, मासा और लासा ऐसे लिख देते हैं, ठीक। तो इसी की बात हो रही है, बस वही एक फार्मूला है, वही एक चीज अभी हमने पढ़ी है सर, और तो कुछ आपने बताया नहीं है, इसी का उपयोग हमें बताया है, तो हाँ ठीक है ना, इसी के उपयोग से सॉल्व करेंगे ना, यही उपयोग करना ही है और कुछ है ही नहीं। क्या उपयोग है सर इसका कि sir HCF of HCF of A comma B गुणे LCM of A comma B equal to उन दोनों संख्याओं का गुणनफल। कोई दिक्कत, कोई समस्या लिख दो। एचसीएफ ऑफ ए बी कितना है, चार गुणे एलसीएम ऑफ ए बी कितना है, बारह, ए का मान कितना है आठ, बी का मान तो सर ज्ञात करना है, कोई दिक्कत नहीं, बी का मान यहां से निकाल लेते हैं, तो बी बराबर कितना हो जाएगा, चार गुणे बारह, और ये यहां पर गुणे में है, इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, तो आठ आ गया, चार से इसको काट दिया, चार दूना आठ, दो से बारह को काट दिया छह, तो बी का मान कितना आ गया छह। तो यहां से हम लिख सकते हैं कि आंसर सर हमारे पास जो आया है उसमें बी का मान जो आया वो कितना आया है छह, तो बी बराबर छह इज द राइट आंसर. आप अगर देखना चाहो तो यहाँ पर देख सकते हो कि आठ और छह आए ए और बी के मान, आठ और छह का गुणा करो, आठ छंग कितना हो जाएगा, आठ का आठ, आठ दूना सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पंचालीस, आठ छंग अड़तालीस, फोर्टी एट हो जाएगा सर। और एच सी एफ और एल सी एम का गुणा करो, एच सी एफ सर चार है और ये बारह है, तो बारह का बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, तो ये भी अड़तालीस है, ये भी अड़तालीस। आंसर की जांच भी हो जाएगी कि सर दोनों इक्वल हैं, तो यहाँ पर आंसर जो हमारा है वो बी बराबर सिक्स है, राइट आंसर सिक्स है। इसको क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे कि सर यही हमारे पास आंसर है और दो मार्क्स हमारे फिर से एक बार पक्के हो जाएंगे। क्लियर है सभी को इस क्वेश्चन में? हमें ए पता था, हमें एच सी एफ पता था, हमें एल सी एम पता था, एक ही फार्मूला है सर, यही सूत्र है जो हमें याद है।
कौन सा सूत्र याद है कि HCF of A and B और LCM of A and B equal to A गुणे बी। मासा है ए और बी का और लासा जो है ए बी का, इन दोनों का गुणनफल उन दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर होता है। चार बारह गुणे इक्वल टू आठ गुणे छह, बी का मान निकाल लिया, चार बारह आठ भाग में आ गया और सॉल्व कर लिया, आंसर कितना आ गया, छह निकल कर आ गया। तो यहां से हमारे पास कितना आंसर आ गया सर, छह। ये हो गया हमारे पास दूसरा क्वेश्चन। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है? तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा छियानवे और 404 का एचसीएफ ज्ञात कीजिए और फिर इसका एलसीएम ज्ञात कीजिए। मतलब दोनों ही चीज निकालनी है। छियानवे और 404 इस बार दिया गया है, निकाल लेते हैं, क्या दिक्कत है? कोई समस्या है कि हमें निकालने में कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं, निकालते हैं। छियानवे और चार, चार, चार सौ चार का हमें एचसीएफ और एलसीएम निकालना है। पहले ले लेते हैं छियानवे, नाइन्टी सिक्स, कोई दिक्कत नहीं, गुणा कर लो सर। 96 का गुणा करते हैं, फैक्टर निकालते हैं, अभाज्य गुणनखंड करते हैं, इधर करते हैं थोड़ा, दो से गुणा किया, दो चौकू आठ, बचा एक, दो अट्ठी सोलह, फिर दो से करो, दो दूना चार, दो चौकू आठ, फिर दो से करो, दो एक कम दो, दो दूना चार, फिर दो से किया, दो छंग बारह, फिर दो से किया सर, दो तिया छह, फिर तीन से होगा तीन एकम तीन। ये हमारे पास आ गए छियानवे के। इसी प्रकार 404 के कर लेते हैं, दो से किया, दो दूना चार, जीरो, दो दूना चार, फिर दो से दो एक कम एक, दो, दो, ए, दो एकम दो, जीरो, दो एकम दो, फिर एक आ गया, एक सौ एक आ गया। एक सौ एक तो किसी से कटेगा नहीं तो एक सौ एक से ही भाग दे दो, एक सौ एक आ गया, कोई दिक्कत नहीं। छियानवे और चार सौ चार के हमने अभाज्य गुणनखंड कर लिए। दो कितनी घातें हैं, एक दो तीन चार पांच, तो सर दो की घात पांच लगा दी, पांच बार दो लिखा है इसलिए घात लगा दी पांच, गुणे तीन की घात कितनी है, एक, एक बार है। चार सौ चार में दो गुणे दो की घात कितनी है, दो, दो दो बार है, चार सौ चार गुणे एक सौ एक हो गया, दो की घात दो गुणे एक सौ एक। ये हमने क्या किया, इनके अभाज्य गुणनखंड लिख लिए आराम से। अब एचसीएफ और एलसीएम की ही तो बात करनी है, कर लेते हैं ना, पहले एचसीएफ निकाल लेते हैं, ठीक। तो एचसीएफ की अगर हम यहां पर बात करें तो एचसीएफ क्या होने वाला है, जो सबके पास है, जो सभी में कॉमन है। क्या कॉमन है सर, दो यहां पर भी है, यहां पर भी है, तीन यहां पर है, यहां पर नहीं है, यहां पर एक सौ एक है, यहां पर एक सौ एक नहीं है, सिर्फ दो यहां पर कॉमन है, तो हमने दो लिख लिया। घात कितनी लगाते हैं, जो न्यूनतम घात हो, जो सबसे कम वाली घात हो। एचसीएफ में सबसे कम वाली घात, तो यहां पर घात दो है, यहां पर पांच है, कौन सी कम है, दो, तो दो की घात दो, तो दो की घात दो कितना आ गया, चार आ गया, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे एलसीएम निकालते हैं, एलसीएम यहां पर कितना आ जाएगा? एलसीएम में सर हम सारे गुणनखंड लिख देते हैं, हम किसी के साथ कोई भी लापरवाही नहीं करते हैं, किसी को कोई भी ऐसा नहीं करते हैं कि किसी को हम धोखा दें और कह देंगे कि ऐसा नहीं हम आपको नहीं लेंगे, आप सब में नहीं है, ऐसा कुछ नहीं, हम सबके साथ समान व्यवहार करते हैं, सबको लेकर चलते हैं। एलसीएम बहुत दयालु है, तो यहाँ पर दो भी है, तीन भी है और एक सौ एक भी है, दो तीन और एक सौ एक। अब दो यहाँ पर रिपीट हो रहा है, उसका क्या मतलब है, वो तो घात लगी जाएगी, तो दो तीन और एक सौ एक बस लिख लिए, ठीक, सारे अलग अलग जो हैं और सारे लिख लिए, सबको सबने साथ, सबका साथ सबका विकास हमने किया। दो तीन और एक सौ एक। अब दो की घात यहाँ पर पांच है, यहाँ पर दो की घात दो है, तो कौन सी घात लेते हैं सर? अधिकतम वाली, सबके साथ पूरा वाला लेते हैं, तो दो की घात पांच और तीन की घात मैक्सिमम एक, ये एक सौ एक हो जाएगा। कोई दिक्कत कोई समस्या, गुणा कर लो तो यहां से हो जाएगा एलसीएम दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस गुणे तीन गुणे एक सौ एक, एलसीएम कितना आ जाएगा? बत्तीस तिया छियानवे, तीन दूना छह और तीन त्रिका नौ और गुणे एक सौ एक, तो यहां से एलसीएम कितना आ जाएगा? छियानवे एकम छियानवे, सर छियानवे एकम छियानवे, फिर जीरो है तो ये नौ आ जाएगा, फिर छियानवे एकम छियानवे, तो छियानवे छियानवे क्या आ जाएगा, ये हमारे पास एलसीएम आ जाएगा, ये हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर हुई बात? बढ़िया क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बना हुआ क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा भी गया है, क्योंकि थोड़ा सा वैसा बड़ी बड़ी संख्या है छियानवे और चार हजार, तो इसलिए काफी बार पूछा भी गया और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये वाला काम हम रफ में करेंगे, ये पूरा हम फेयर में करके दिखाएंगे क्या क्या हमने कैसे किया है, इसके गुणनखंड किए हैं, कैसे एचसीएफ आया, कैसे एलसीएम आया। ठीक, बात क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं? अब अभाज्य गुणनखंड विधि से अगर आपको एलसीएम निकालना है या एचसीएफ निकालना है, निकाल लोगे ना, दो ही चीज इस पे क्वेश्चन बनते हैं, दो ही टाइप के, या तो एलसीएम एचसीएफ पूछेगा, या वो हमने फार्मूला पढ़ा कि HCF of A and B and LCM of A and B is equal to A गुणे बी, मतलब किन्हीं भी दो संख्याओं का एचसीएफ और एलसीएम का जो गुणनफल होगा, जो धनात्मक पूर्णांक संख्या हमने ली है, उन दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर होने वाला है। बस इतनी सी बात है। उसी पर क्वेश्चन पूछेगा। कैसा क्वेश्चन पूछ देता है, जैसा मैंने पीछे भी किया था कि ए ये ये और ये एक पूछ देगा, तीन कोई मान देगा। कौन सी चार चीजें होती हैं? एचसीएफ होता है, एलसीएम होता है, उन दोनों संख्याओं का एक एक संख्या होती है, एक दूसरी संख्या होती है, पहली संख्या और दूसरी संख्या। इसमें क्वेश्चन कैसे कैसे घुमाता है, कभी ए और बी दे देगा और एलसीएम दे देगा, ये पूछ लेगा, ठीक। कभी एचसीएफ और एलसीएम और एक संख्या दे देगा, ए दे देगा या बी, तो आपसे कह देगा दूसरी वाली संख्या ज्ञात करो। कभी ए बी दे देगा और एचसीएफ दे देगा और एलसीएम पूछ लेगा। बस इन्हीं चार क्वेश्चन में आपको घुमाता रहेगा, इससे बाहर का क्वेश्चन कोई नहीं पूछेगा आपसे। बस इन्हीं चार टाइप के क्वेश्चन में कोई भी तीन चीजें देख के एक चीजें वो पूछ लेगा। और करें इस पे क्वेश्चन, एक चाहे एक और क्वेश्चन करते हैं, देखो कैसे एक और करते हैं। चौथा क्वेश्चन कह रहा है छह बहत्तर और एक सौ बीस का अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करना है। करते हैं एक और, थोड़ा सा और प्रैक्टिस होगी और अच्छे से कॉन्फिडेंस आ जाएगा।
मैथ जो है ना हम लोगों को कॉन्फिडेंस देती है प्रैक्टिस से। जितना हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, जितना हम रोज उस पर वर्क करेंगे, जितना हम उसको बार बार क्वेश्चंस लगाएंगे, क्योंकि मैथ याद करने का कोई सब्जेक्ट नहीं, ये समझने की सब्जेक्ट है। मैथ का उपयोग क्या है आपके दैनिक जीवन में? मैथ का उपयोग क्या है? आपकी तार्किक शक्ति को बढ़ाता है, आपकी सोचने की शक्ति को बढ़ाता है मैथ, कि आप किस तरीके से सोचते हैं, किस तरीके से बोलते हैं, किस तरीके से चलते हैं, सब चीज़ों पर मैथ वर्क करती है। ऐसा नहीं कि मैथ का उपयोग नहीं है, जो कुछ चीज़ों का उपयोग नहीं है, सारी चीज़ों में इसका उपयोग है। समझ रहे हैं ना? जब आगे आप पढ़ेंगे तो आप और समझेंगे कि क्या-क्या उसका उपयोग है। तो मैथ हमें कैसे आएगी? जितना हम डेली प्रैक्टिस करेंगे, जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाएंगे। बेस्ट रिवीजन का इसका वे है कि हम इसके क्वेश्चन प्रैक्टिस करें बस, और कोई भी इसका बेस्ट वे नहीं। ठीक, हमें फार्मूलेज लिखने हैं, हमें इसके बेस्ट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, तो इसी वीडियो में हम सारा कुछ समझ लेंगे, कुछ छोड़ेंगे नहीं, बैठे रहिए बस, हम सारी चीजें अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे। वो नहीं आपको पूरे लेक्चर्स देखने पड़ेंगे, इसी से सारा काम हो जाएगा। कह रहा है छह बहत्तर और एक सौ बीस के अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करो। पहले छह के ज्ञात करते हैं, बहुत बार लिख लिए सर, दो की घात भी एक होता है, तीन की घात भी एक होता है, दो तीन छह, बहत्तर के लिखो सर, बहत्तर के निकाल के दिखा देते हैं आपको, अगर लग रहा है कि नहीं निकाल पाते हो आप तो निकाल देते हैं। दो तीन छः और दो छंग बारह, फिर आ जाओ दो एकम दो, दो अट्ठी सोलह, फिर आ जाओ दो नवा अठारह, फिर तीन त्रिका नौ और तीन एकम तीन, कोई दिक्कत नहीं। फिर क्या एक सौ बीस, एक सौ बीस के भी निकाल देते हैं, वन ट्वेंटी दो, सर यहां से आ जाएगा दो छंग बारह और फिर आ जाएगा जीरो, फिर तीस, फिर दो एकम दो, दो पंचे दस, तिरपट पंद्रह और पांच एकम पांच। लिख लेते हैं। बहत्तर के कितने हो गए? दो, कितनी घात है? एक दो तीन, दो की घात तीन, तीन की घात कितनी है? दो, एक सौ बीस की। देखा अब इस बार तीन आ गया, अभी तक दो दो थे, अब तीन आ गए, तो तीनों के साथ देख लेंगे, चार आ जाए पांच आ जाए, हमें कोई समस्या की बात नहीं, हमें सब आता है। सर दो, दो की घात कितनी है? एक दो तीन, और तीन की घात एक, और पांच की घात एक, तो दो दूना चार दूना आठ, त्रिक चौबीस पंचे एक सौ बीस। ठीक, ये हमने अभाज्य गुणनखंड कर लिए, आधा काम हमारा यहीं से खत्म हो गया। अब चलते हैं एक एक बात पर, पहले एचसीएफ निकालते हैं, मासापा निकालते हैं। मासापा सर हम देखते हैं तो हमें सर सबके साथ का सबका विकास तो नहीं करना होता है, हमें वो बातें करनी होती हैं जो सभी में हो, जो सभी में कॉमन बातें हों, सबके पास जो चीजें उपलब्ध हो। कौन कौन सी चीजें सबके पास उपलब्ध है? सर दो इसके पास भी उपलब्ध है, इसके पास भी उपलब्ध है, इसके पास भी उपलब्ध है, तो दो लिख लो बेटा गुणे तीन, इसके पास भी है, इसके पास भी है, इसके पास भी है, ठीक है, सबके पास है तो मैं लिख लूंगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन सर पांच केवल इसी के पास है, ना इसके पास है, ना इसके पास है, तो पांच की बात हम नहीं करने वाले क्योंकि ये उपलब्ध ही नहीं है किसी छह और बहत्तर के पास। घात सबसे कम वाली लगाते हैं तो दो की घात एक लगेगी क्योंकि यहाँ पे तीन है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर तीन है, तो सबसे कम एक है। तीन की सबसे न्यूनतम घात एक है, तो दो तीन छह हमारे पास क्या आ जाएगा? एचसीएफ। एलसीएम पर आ जाओ, एलसीएम कैसे सर निकालते हैं? सर एलसीएम में तो हम सबको रहते हैं, सबको एक समान देखते हैं, मतलब कि जितने भी अभाज्य गुणनखंड दिख रहे हैं सारे लिख लो, बस एक बार ही लिखना, ज्यादा नहीं लिख देना, दो तीन और पांच, सारे अलग अलग जितने अभाज्य गुणनखंड दिख रहे हैं, कौन किसका किसका हमने उपयोग किया है अभाज्य संख्याओं का, तो दो का किया है, तीन का, पांच का, यहाँ भी दो तीन, यहाँ भी दो तीन, मतलब दो तीन पांच का उपयोग हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। सर हम घात जो लगाते हैं सबसे मैक्सिमम, तो दो की घात मैक्सिमम कितनी है? तीन, तीन की घात कितनी मैक्सिमम है? दो, पांच की घात कितनी है? एक, तो दो दूना चार दूना आठ, ये हो गया आठ, ये हो गया तीन त्रिका नौ और ये हो गया पांच, ठीक। तो आठ पाँच चालीस और चालीस और नौ यहाँ कितना हो गया? तीन सौ साठ, छत्तीस, तो तीन सौ साठ इसका क्या आ गया? तीन सौ साठ इसका हमारे पास सर एच सी एफ एलसीएम निकल कर आ गया। तो एच सी एफ सर हमारे पास छह है और एलसीएम कितना है? तीन सौ साठ। ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं, इससे बाहर से कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा। काफ़ी क्वेश्चन हमने एलसीएफ और एलसीएम पर कर लिए और इस फार्मूले पर भी हमने एक क्वेश्चन कर लिया। एक क्वेश्चन इस पे और कर लेते हैं इस फार्मूले पर आधार पर, बस उसके बाद खत्म करेंगे इस आधारभूत प्रमेय वाला टॉपिक। फिर चलेंगे हम लोग अपरिमेय संख्याओं की तरफ। एक और कर लेते हैं ना, एक थोड़ा अच्छा क्वेश्चन और करते हैं। ये क्वेश्चन है थोड़ा कैलकुलेटिव है, कैलकुलेशन कर लेना तुम लोग, गुणा भाग कर लोगे, बाकी मैं समझा देता हूँ क्या। इसके बाद फिर हम लोग चलेंगे एक और अच्छा, ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसकी बात करेंगे। ये क्वेश्चन एक ही उदाहरण नंबर एक दिया गया है, पहला उदाहरण देखोगे बुक में तो ये दिया गया और काफी बार ये पूछा गया है और लोगों को क्वेश्चन समझ ही नहीं आता कि ये क्या कहना चाहता है। आज एक ही बार में इस क्वेश्चन को हम क्लियर कर लेंगे। पहले बात करते हैं क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को समझ ले फिर चलते हैं उस पर। कह रहा है एच सी एफ तीन सौ छह और सात सौ छह सौ सत्तावन का नौ है। दो संख्याएं हमें दी हैं, कौन कौन सी? तीन सौ छह और छह सौ सत्तावन। इनडायरेक्टली ए बी अलग से नहीं दिया इस बार, उसने अंदर ही लिख दिया है। अंदर लिख दिया मतलब यही ए है और यही बी है, इन दोनों का मासा हमें दिया है नौ, और फिर लासा इसका हमें पूछ रहा है कि लासा इसका निकाल के बताओ। एचसीएफ और एलसीएम सर कह रहा है, मतलब एचसीएफ दिया और कह दे एलसीएम पूछ रहा है। सर संख्याएं तो दी नहीं, ये लिखी है यार संख्याएं, ये दोनों संख्याएं ए और बी तो लिखते हैं इसके अंदर, वो दोनों संख्याओं का ही एचसीएफ लिखा है, तो ठीक है। तो एक प्रकार से हमें सर ए बराबर क्या दिया है? तीन सौ छह पहली संख्या, बी बराबर जो दूसरी संख्या जो दी है वो क्या दी है? छह सौ सत्तावन। ये हमें क्या है सर क्वेश्चन में दिया है, ठीक, ये तो हमें क्वेश्चन में दिया है। और हमें क्या दिया है सर? इसमें एचसीएफ दिया है। किसका एचसीएफ दिया है सर? तीन सौ छह और छह सौ सत्तावन का हमें एचसीएफ दिया है। कितना एचसीएफ दिया है? नौ। सर हमसे एलसीएम पूछ रहा है कि आप एलसीएम निकालो, किसका एलसीएम? इन्हीं दोनों संख्याओं का आपको निकालना है। ये सर हमें ज्ञात करना है, ये तो सर हमें ज्ञात करना है। ये चीजें हमें यहां पर क्वेश्चन में दी हुई थी कि यहां पर अगर हम देखें कि सर ए और बी हमारे पास कोई दो संख्याएं दी हुई हैं कि दिख रही है हमारे पास कौन सी संख्या है सर? तीन सौ छह और छह सौ हमारे पास कितना है? सत्तावन हमारे पास ये संख्याएं दी हुई हैं, ठीक। और कह रहा है कि इनका आप क्या करो, लासा और यहाँ लासा आप ज्ञात करो, मासा तो हमने दे दिया है। चलो निकालते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। क्या है, चलते हैं आगे। वही फार्मूला, एक ही सूत्र है, सूत्र लगाते हैं। क्या कह रहा है सूत्र? सर सूत्र हमसे यह कहता है कि अगर एचसीएफ 306 और छह सौ सत्तावन, ठीक, और गुणे एलसीएम इन्हीं दोनों का 306 गुणे छह सौ सत्तावन, ये बराबर होता है ए गुणे बी, उन्हीं दोनों संख्याओं के गुणनफल के। इसमें हमें दिया क्या है सर? 9 ही हमें दिया है। हमसे सर एलसीएम पूछा है, एलसीएम मतलब कि हमसे क्या पूछा है, यही इन दोनों का एलसीएम ही पूछा है। ए और बी हमारे पास दोनों संख्याएं भी हमें पता है, मतलब कि इसमें हमें एलसीएम निकालना है किसका, 306 और छह सौ, सात सौ, छह सौ सत्तावन का, कोई दिक्कत नहीं। और ए और बी ये दोनों संख्याएं भी हमें ज्ञात है सर, 306 गुणे छह सौ सत्तावन। सर ये हमें यहां पर अगर देखें तो हमें ये दोनों संख्याएं भी ज्ञात है कि 306 और छह सौ सत-, छह सौ सत्तावन है, और हमसे कह रहा है कि इसका एलसीएम निकालो, जबकि हमें इसका एचसीएफ भी ज्ञात है। सेम उसी प्रकार का प्रश्न है जैसे हमने पीछे किया था। पीछे हमने क्या किया था, पीछे हमें क्या क्या ज्ञात था, पीछे सर हमें यहां पर ए और बी में बी निकालनी थी, मतलब दूसरी संख्या बतानी थी, जबकि हमें एचसीएफ और एलसीएम दोनों दिया गया था और ए बताना था। अब इस बार देखो उसी ने घुमा दिया, उसने क्या किया, उसने हमें एचसीएफ दे दिया और ए और बी दो संख्याएं दे दी। देखो एचसीएफ दे दिया और ए और बी दो संख्याएं दे दी और एलसीएम निकालने को आपसे पूछ दिया कि आप ऐसा करो कि इसका एलसीएफ निकाल के हमें बताओ कि इसका एचसीएफ कितना होने वाला है। ठीक है, निकालते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एचसीएफ निकालने के लिए हमें कुछ करना तो है नहीं, सीधा हमें यहीं पे जोड़ घटाना, अरे गुणा ही करना है और तो कुछ करना नहीं है, तो निकाल देते हैं एलसीएम ऑफ 306 और छह सौ सत्तावन क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा 306 गुणे छह सौ सत्तावन और बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा 9। तो यहां से क्या करते हैं, इसको भाग कर देते हैं, 9 से करो इसको, तो नौ सात तिरसठ हो गया, बच्चे का सर दो, नौ दूना अठारह, नौ तीस सत्ताईस, तिहत्तर आ गया। तो इन दोनों का गुणा कर लो, किसका सर तिहत्तर और एक कितना है हमारे पास सर, तिहत्तर है हमारे पास और हमारे पास 306, इनका गुणा कर लो। तो सर इनका जब गुणा करोगे तो बाईस तीन सौ अड़तीस आ जाएगा। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये इन दोनों संख्याओं का एलसीएम आ जाएगा। गुणा करके देख लीजिएगा, तिहत्तर अब जब 306 का गुणा करोगे तो बाईस तीन सौ अड़तीस आ जाएगा, जो कि हमारे इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। बस और कुछ नहीं करना है, यही करना है। मैंने बताया कि इसमें दो ही टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, एक तो ये सूत्र पे और डायरेक्टली अभाज्य गुणनफल पे। इस सूत्र में क्या करेगा, वही दो तीन चीजें घुमाएगा, कभी ये दो दो चीजें देके एक ये दे देगा, एक पूछ लेगा, कभी ये दो ये दो, एक दे देगा, ये पूछ लेगा। इस बार इसने ये दो चीजें दे दी, ये दे दिया, लेकिन ये नहीं दिया, तो इसने इससे पूछ लिया। बस इसी पे घुमाएगा, इससे बाहर से क्वेश्चन नहीं बनेगा।
तो ये हो गई बेसिक बेसिक सी बात हमारे पास अंक गणित की आधारभूत प्रमेय। सारे टाइप के क्वेश्चन हमने फिनिश कर लिए। कोशिश करिए कि मैक्सिमम क्वेश्चन आपको लगवा दें जितने लगवा सकते थे, वो मैंने क्वेश्चन उतने लगवा दिए। अगर आपने सारे क्वेश्चन बाकायदा अगर आप कर लोगे, जैसे मैंने समझाया उसी पैटर्न पे कर लोगे, तो आपको कोई नहीं रोक सकता कि आपके पूरे मार्क्स ना आए। इस चैप्टर की भी जब बात कर आगे ऐसे ही सारे चैप्टर हम कंप्लीट करते रहेंगे, ठीक है। अब एक बेहद इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है वो और कर लेते हैं यार पहले, फिर आगे चलेंगे। ये वाला क्वेश्चन और कर लेते हैं, बहुत मजेदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले इसको क्वेश्चन को समझते हैं, जब क्वेश्चन समझ लेंगे तब हम आंसर लिखेंगे। हमेशा याद रखना, आप गणित पढ़ रहे हो, आप साइंस पढ़ रहे हो, आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, बेसिकली गणित और साइंस की जब बात करें तो इसमें जब भी जैसे साइंस में कभी न्यूमेरिकल लगा रहे होते हैं, अंकित प्रश्न लगा रहे होते हैं, तो वहां पर जब क्वेश्चन आया करे तो पहले क्वेश्चन को दो से तीन बार पढ़ा करो, केवल केवल पढ़ा करो, और उस क्वेश्चन से एक एक लाइन का मतलब थोड़ा थोड़ा निकालने की कोशिश किया करो कि आखिर में क्वेश्चन कहना हमसे क्या चाहता है। तो यहां पर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि संख्याओं चार की घात n पर विचार कीजिए, जहां n एक प्राकृत संख्या है, ज्ञात कीजिए कि क्या n का कोई ऐसा मान है जिसके लिए चार की घात n अंक शून्य पर समाप्त होता हो। कोई दिक्कत नहीं। देखो यहाँ पर अलग-अलग शब्द आते रहते हैं, जैसे प्राकृत संख्या, ये सब चीजें, अभाज्य संख्या, तो इसीलिए वो चीजें बताई थी कि ताकि आप समझ लो कि प्राकृत संख्या की बात हो रही, मतलब एक से प्रारंभ होगी अनंत तक जाएंगे। ऐसे बीस से अगर मैं स्टार्ट कर देता तो लगता कि सर प्राकृत संख्या रिवाइज नहीं आ, दिमाग में नहीं आ रहा, एक से थी कि वो जीरो से थी, तो फिर वो कंफ्यूजन क्रिएट करता है। तो इसलिए वो चीजें छोटी-छोटी बहुत मायने रखती हैं। अब इसने एक शब्द लिखा है, ध्यान से समझो, इसने क्या लिखा है, संख्याओं की बात की है, मतलब एक संख्या की बात नहीं कर रहा है, चार की घात अनंत संख्याएं। क्यों अनंत संख्याएं? देखो दिख रहा है आपको, क्योंकि हमें संख्या क्या किस रूप में दी है, चार की घात एन रूप में, और एन हमारे पास क्या है, एन एक प्राकृत संख्या है जो एक से प्रारंभ होती है, तीन चार डैश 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 ऐसे ही अनंत तक चली जाती है। मतलब कि यहां पर एन का मान कुछ भी हो सकता है, एक मतलब कोई भी प्राकृत संख्या हो सकती है, दो तीन डैश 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 ऐसे ही निकल जाएगा, ऐसे ही सारी बहुत सारी संख्याएं बन जाएंगी। चार की घात एक का वैल्यू क्या होती है, चार, चार की घात दो सोलह, चार की घात तीन चौसठ, ऐसे डैश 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 अनंत तक चले जाएंगे। तो वही ये कह रहा है संख्याओं चार की घात एन, मतलब एक से अधिक संख्याएं, बहुत सारी संख्याएं, और हमें पता है कि एन एक प्राकृत संख्या है, तो जैसे सर इस चार की घात एन में हम प्राकृत संख्याएं रखते जाएंगे, एक रखेंगे तो चार आ जाएगा, दो रखेंगे सोलह आ जाएगा, तीन रखेंगे चौसठ आ जाएगा, ऐसे हमें अनंत संख्याएं यहां पर प्राप्त हो जाएंगी। एन का मान क्या, एक दो तीन चार ऐसे अनंत तक जा रहा है। अब अगर हम आगे बात करें तो इसने क्या कहा, इस क्वेश्चन में क्या कहना चाह रहा है कि ज्ञात कीजिए, आगे से पढ़ो, ज्ञात कीजिए कि क्या n का कोई ऐसा मान है, मतलब जो n के ये मान रखना है एक दो तीन, कि n के किस मान के लिए चार की घात n अंक शून्य आएगा। मतलब ये जब हम मान रख रहे हैं तो जब हम इसको कैलकुलेट कर रहे हैं तो यहाँ पर लास्ट में इकाई स्थान पर शून्य कब आएगा? जैसे चार की घात दो का सोलह आया, लास्ट में इकाई के स्थान पर क्या है? छह, मतलब यहाँ पर छह की जगह पर शून्य कब आएगा? किस घात पर, किस घात पर इस चार की घात n का जो मान है वो शून्य के बराबर हो जाएगा, बस ये पूछना चाह रहा है और कुछ नहीं। मतलब कि जैसे चार की घात तीन का मान चौसठ आया है तो लास्ट में अगर कोई कौन सा ऐसी n की जगह वैल्यू रख दें, इस n की जगह कौन सा ऐसा मान रख दें जिसमें लास्ट में इकाई के स्थान पर क्या आ जाए, जीरो आ जाए, तो ऐसी कौन सी घात हो सकती है? उसी n की घात के मान की बात कर रहा है, उसी n के लिए वो कह रहा है कि ज्ञात कीजिए कि n का क्या ऐसा मान है। तो उसी n की मान को आपसे पूछ रहा है कि ऐसा n का मान हम यहां पर कौन रख दें इस चार की घात में जिससे इकाई के स्थान पर क्या हो जाए सर, जीरो आ जाए। ठीक, ये तो हो गई क्वेश्चन की बात कि वो क्या कहना चाह रहा है। ये बात क्लियर है सबको कि कैसे जीरो आ जाए। मतलब यहां पर हम जब रखें कोई घात तो जब हम उसको सॉल्व करें, उसको कैलकुलेट करें, जैसे चार की घात दो को हमने सॉल्व किया तो सोलह आया, तो इस सोलह में लास्ट में अगर कहीं जीरो आ जाए तो ऐसा एन का मान कौन होगा, किस घात पे रखने पर वो जीरो आ जाएगा। बस इतनी सी बात इस क्वेश्चन में कही। अब आ जाओ क्वेश्चन पे। अब एक चीज तुम लोग बताओ, अब समझते हैं, एक चीज तुम लोग बताओ, जीरो हमें सबसे पहले कब मिलता है? जीरो में मिलता कैसे? जीरो सोचो कैसे कैसे जीरो आ सकता है। सबसे पहले हमें जीरो कहां मिलता है? दस पर। प्राकृत संख्याओं की बात हो रही, एक से प्रारंभ होते हैं तो सबसे पहले जीरो कहां मिलेगा? दस पर मिलेगा सर। तो दस के सर अगर हम गुणनखंड करें तो दस के गुणनखंड क्या होंगे? दो पंचे दस, कोई दिक्कत नहीं, दो और पांच से मिलकर दस बनता है। ऐसे अगला जीरो अगर देखो तो सर हमें बीस पे मिलेगा, ऐसे तीस पे मिलेगा, फिर चालीस पे मिलेगा, पचास पे मिलेगा, साठ ऐसे ही मिलेगा। बीस के करोगे तो क्या है, मतलब कि दो गुणे दस, मतलब दो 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 दाम बीस हो जाएगा। ऐसे ही तीन गुणे बीस, ए, तीन गुणे दस, तीन दाम तीस हो जाएगा, चार हो गए चार गुणे दस। अगर आप आज गुणनखंड कर रहे हो, दस के गुणनखंड पता ही आपको क्या है, दो गुणे पांच, कोई दिक्कत नहीं। मतलब मैं यहां पर यह समझाना चाह रहा हूं कि जीरो हमें कब मिल रहा है, जब उस गुणनखंड में, जब उसके गुणनखंड में, जब भी किसी संख्या के गुणनखंड में दो और पांच आएगा तभी हमें जीरो मिलेगा। ये दिख रहा है कि सबसे पहले हमें जीरो दस पे मिला, मतलब सब में जब भी हम यहाँ पे देख रहे हैं बीस में भी दस है, तीस में भी दस है, ऐसे अगर हम चालीस लिखेंगे तो उसमें भी दस है। और दस का मतलब क्या है सर, दस का मतलब है दो गुणे पांच, दस का मतलब है सर दो गुणे पांच, और दो पांच के गुणा से ही हमें जीरो मिलता है। तो मतलब यह है कि जिस n के मान के लिए उसके गुणनखंड में दो और पांच आएगा, अगर दो और पांच आएगा तो उसका क्या होगा, तो वहां पर हमें जीरो वैल्यू मिलेगी। सिंपल सी बात ये यहां पर समझाना चाह रहे हैं कि जीरो हमें तभी मिलता है जब उसके अभाज्य गुणनखंड में हमें दो और पांच दोनों चीजें मिलनी चाहिए। केवल दो से काम नहीं चलेगा, केवल पांच से नहीं चलेगा, क्योंकि दो और पांच गुणा होकर ही दस बनाते हैं, मतलब वो जीरो बनाते हैं। ये सिंपल दस की बात हुई थी। ऐसे बीस है, तीस है, सब में बीस में भी देखो दस आता है, तीस में भी दस आता है, चालीस में भी दस मिलेगा, पचास में भी दस मिलेगा।
सब में कहीं ना कहीं दस मिलेगा। और दस हमें कैसे मिलता है? दो और पांच के गुणा से। तो सिंपल सी बात यह है कि जब भी हम किसी संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो अगर उसमें दो और पांच मिलेगा तभी जीरो बनेगा, अन्यथा सर जीरो नहीं बनेगा। तो ये बात हो गई हमारे पास रफ की। अब इसको लिखना कैसे एग्जाम में, वो बात कर लेते हैं कि आपको एग्जाम में कैसे लिखना। अभी बात क्लियर हो गई कि कैसे जीरो बनना है, उसी को हम लिखते हैं कैसे। हल कब करेंगे तब हम ऐसे लिखेंगे कि यदि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंडों में दो और पांच अनिवार्य रूप से उपस्थित हो तो वह संख्या जीरो पर समाप्त होगी, अन्यथा नहीं होगी। सीधी सी बात ही हम यहां पर देख चुके हैं कि सर जब दो और पांच होता है तभी वो जीरो पर समाप्त होती है। यहां पर क्या है कि दो और पांच होना चाहिए, अगर दो पांच उपस्थित है, वो प्रेजेंट है, उपलब्ध है, तो वो तो जीरो पर समाप्त होगी, अगर दो और पांच नहीं उपलब्ध है तो वो जीरो पर समाप्त नहीं होगी। अब बात कर लेते हैं अपनी संख्या की, क्या है, चार की घात एन। अगर चार की घात एन की बात करो तो चार को हम दो गुणे दो लिख सकते हैं, इसकी घात एन मतलब दो की घात एन गुणे दो की घात एन। क्या यही यहां पर कहीं तुम्हें दो और पांच दोनों चीजें दिख रही? <coughs> सॉरी, क्या यहां पर आपको दो और पांच कहीं दोनों चीजें दिख रही? नहीं दिख रही ना, केवल दो दिख रहा है ना। दो और पांच होता तभी तो यहां पर हमारा दस बनता, तभी तो वो जीरो बनता जाके लास्ट में। तो सिंपल सा हम कह सकते हैं कि सर चार की घात एन के अभाज्य गुणनखंड में, चार की घात एन के अभाज्य गुणनखंड में, अभाज्य गुणनखंड में पांच उपस्थित नहीं है। दो तो उपस्थित है लेकिन पांच उपस्थित नहीं है, और पांच अगर उपस्थित नहीं है तो सर जीरो कैसे बन सकता है? नहीं बन सकता है, क्योंकि दो और पांच से गुणा मिलकर ही दस बनता है जो जीरो का रूप लेता है। अतः यहां पर हम कह सकते हैं अतः एन के किसी भी मान के लिए, एन के किसी भी मान के लिए, एन का मान समझ रहे हैं, प्राकृत संख्या, कि एन की कोई भी प्राकृत संख्या हो या एन के किसी भी मान के लिए चार की घात एन शून्य पर समाप्त नहीं होगा। सिंपल चार की घात एन अंक शून्य पर समाप्त नहीं होगा। बस यही इस बात का आंसर होगा। ऐसे ही हमें एग्जाम में लिखना है और कुछ नहीं करना है। क्या करना है, हमें पता है कि यदि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंड में दो और पांच अनिवार्य रूप से उपस्थित नहीं होता है तो वो सर जीरो पर अंक समाप्त नहीं होता है, मतलब सिंपल वह संख्या जीरो पर समाप्त होगी। अगर दो और पांच होगा तो जीरो पर समाप्त होगी, अन्यथा वो जीरो पर नहीं होगी। और सर हमने चार की घात एन में देखा कि इसमें केवल दो की घात दो बन सकता है, मतलब दो गुणे दो बन सकता है, पांच कहीं नहीं बनेगा चार के अगर गुणनखंड करते हैं, उसकी घात दो की घात एन, ये दो की घात एन हो जाएगा। अगर यहाँ पे पांच की घात एन हमें मिल जाता तो हम कह देते कि ये जीरो पर समाप्त होगा, अब यहाँ पर हमें दिख रहा है कि यहाँ पे केवल दो की घात एन है, पांच कहीं हमें नहीं दिख रहा है, तो हम कह सकते हैं कि सर एन के चार की घात एन के अभाज्य गुणनखंड में पांच उपस्थित नहीं है, अतः एन के किसी भी मान के लिए चार की घात एन अंक शून्य पर समाप्त नहीं होगा। बस इसको ऐसे ही लिखाना है, पूरे मार्क्स मिलेंगे। क्वेश्चन सिर्फ एक पेज का है, लेकिन चार नंबर में पूछा जाता क्वेश्चन है, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा गया और आपकी बुक में पहला एग्जाम्पल ये दिया है। पहला एग्जाम्पल कराया मैंने बाद में, क्योंकि सारी चीजें क्लियर हो जाए, गुणनखंड के बारे में चीजें क्लियर हो जाए, उसके बाद मैंने उसके कराया, अपने हिसाब से पैटर्न डिसाइड किया है कि कैसे क्वेश्चन कहां पर कौन सा कराना है, ताकि हम आपको रिदम में आ जाए, आपको समझ में आए सारी चीजें। ऐसा नहीं कि कुछ भी पहले हार्ड हो गया फिर सिंपल हो गया तो समझ में आए। ठीक है, क्लियर हो गई। ये रफ का काम है, ये नहीं करना है वहां पे, ये रफ का काम है, बस हमें इतना सॉल्व करके वहां पर आना है। ठीक है, तो ये अभी तक बात थी वो अंक गणित की आधारभूत प्रमेय पर आधारित जितने क्वेश्चन बन सकते थे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, वो सारे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए। मतलब कि तीन चार पांच नंबर तो हम लोगों ने यहाँ से पक्के ही कर लिए हैं, कुछ रह ही नहीं गया है। ठीक, अब जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे अपरिमेय संख्याओं के बारे में। इस पे एक प्रमेय है, इस प्रमेय से ही हम स्टार्ट करेंगे अपने आगे के लेक्चर को। ठीक है, तो ये प्रमेय क्या कहती है? प्रमेय यह कहती है कि मान लिया कि P एक अभाज्य संख्या है, यदि P ए स्क्वायर को विभाजित करती है तो P A को भी विभाजित करेगी जहां A एक धनात्मक पूर्णांक है। इस बात का मतलब क्या है, मतलब को समझ लेते हैं यहां पर। अगर इस बात का मतलब समझो, कह रहा है a एक धनात्मक पूर्णांक है, मान लिया हमने यहां पर a की वैल्यू क्या है, छह है, एक धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक पूर्णांक है छह, धनात्मक पूर्णांक। ठीक, a की वैल्यू हमने छह ले ली। अब ये कह रहा है कि अगर a एक धनात्मक पूर्णांक है, जो वैल्यू हमने छह ले ली, इसने कहा कि p एक अभाज्य संख्या है, हम p एक अभाज्य संख्या ले ले रहे हैं। मान लो हमने p की वैल्यू तीन ले ली, तीन हमारे पास ये क्या है, एक अभाज्य संख्या है। ये फॉर एग्जाम्पल एक वैल्यू हम ले रहे हैं ताकि इस प्रमेय को समझ सकें कि क्या कहनी चाह रही है प्रमेय। ये अभाज्य संख्या है। ठीक, p हमारे पास एक अभाज्य संख्या है, a हमारे पास एक धनात्मक पूर्णांक है। अब इसने कहा अगर यदि, यदि क्या है कि p a स्क्वायर को विभाजित करती है, यदि p जो है हमारे पास, p हमारे पास क्या है, अभाज्य संख्या, ये अगर a स्क्वायर को विभाजित करती है, a स्क्वायर मतलब कि छह का स्क्वायर, अगर छह के स्क्वायर को ये p जो है हमारे पास विभाजित करती है तो छह का स्क्वायर क्या होता है, छत्तीस बटे तीन, ये आ जाएगा बारह तीन छत्तीस। हाँ सर विभाजित कर रही है, कोई दिक्कत नहीं। अगर p इस, ए स्क्वायर को ये p विभाजित करती है तो p भी ए को विभाजित करेगी। तो p क्या था सर, ए, तो p a को भी विभाजित करेगी। मतलब क्या है कि अगर इसके वर्ग को विभाजित करती है तो वर्ग के हटाने के बाद भी ये विभाजित करेगी। ये हमें दिख रहा है यहां पर, यही तो ये प्रमेय कह रही है। प्रमेय क्या कह रही है कि P एक अभाज्य संख्या ले लो, A एक धनात्मक पूर्णांक ले लो, कोई भी धनात्मक पूर्णांक ले सकते हैं, ऐसा नहीं है। ये हमने एक एग्जाम्पल के लिए लिया है छह और तीन।
आप ऐसे हजारों कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जिसके लिए ए हमारे पास एक धनात्मक पूर्णांक होगा और पी एक अभाज्य संख्या होगी, और इन दोनों के लिए हम ये कंडीशन बता सकते हैं। फॉर एग्जांपल दूसरा ले सकते हैं, देखो जैसे मान लो हमने ए बराबर क्या लिया, आठ ले लिया, एक धनात्मक पूर्णांक है, पी अभाज्य संख्या मान लो हमने दो ले ली, ठीक, कोई दिक्कत। अगर क्या होगा, अगर ये ए का जो वर्ग है, मतलब ए का वर्ग मतलब आठ का वर्ग पी से विभाजित होता है, मतलब इस दो से विभाजित होता है, आठ का वर्ग क्या है चौसठ बटे दो, तो दो तिया छह और दो दूना चार, हाँ सर विभाजित हो रहा है, तो ये वर्ग के बिना भी विभाजित होगा, मतलब आठ भी जो है वो भी दो से विभाजित होगा, और तो यहां से अगर देखें तो आठ भी दो से विभाजित हो रहा है सर, वो चार आ रहा है। तो ये कंडीशन सारे धनात्मक पूर्णांक और सारी आप जो अभाज्य संख्या है उनके लिए ये एप्लीकेबल है। इसका उपयोग हम आगे क्वेश्चन में करेंगे। तो अपरिमेय संख्याओं में हमें सिर्फ एक ही प्रमेय पढ़नी है, इस प्रमेय का ही उपयोग हमें करना है आगे। ये प्रमेय डायरेक्टली कहीं नहीं पूछी जाती, इसको प्रूव व्रूव नहीं करना है हमें, सिर्फ हमें ये एक जानकारी के लिए बताई गई कि यहाँ पर अगर किसी को एक ए धनात्मक पूर्णांक है और पी एक अभाज्य संख्या है और वह धनात्मक संख्या का वर्ग अगर है, इस धनात्मक संख्या का वर्ग अगर इस अभाज्य संख्या से विभाजित हो जाता है पूर्णांक, तो वर्ग के बिना भी, मतलब इस स्क्वायर को हटाए हटाकर भी हम इससे पी से क्या कर सकते हैं, विभाजित कर सकते हैं, जो दोनों एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं। ये दूसरा एग्जाम्पल हो गया, ये हमारे पास पहला एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। इसका उपयोग कैसा करना है उसकी अब हम यहां पर चर्चा कर लेते हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू होने जा रहा है और अंतिम टॉपिक है, बस लास्ट का कुछ टॉपिक बचा है, एक ही टॉपिक बचा है, जो हमारी लास्ट की एक्सरसाइज है वन पॉइंट थ्री, वन पॉइंट टू, उसी के हमें क्वेश्चन सब लगाने हैं। उन्हीं के दो टाइप के उसमें क्वेश्चन है, उससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं बनता है। कौन से दो टाइप के क्वेश्चन है? एक तो ये क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। यहां पर कौन कौन से क्वेश्चन हो सकते हैं? यहां पर एक क्वेश्चन जैसे ये रूट फाइव अपरिमेय संख्या, ऐसे यहां पर लिख सकता है root two, root seven, root three, root eleven, ऐसे कुछ भी लिख सकता है, रूट सत्रह, ऐसे कोई भी आपको एक अपरिमेय संख्या दे देगा और कह देगा कि इसको सिद्ध कीजिए कि ये एक अपरिमेय संख्या है, चाहे रूट फाइव हो, रूट टू हो, रूट सेवन हो, थ्री है, इलेवन है, सत्रह, इस टाइप का क्वेश्चन कुछ भी बन सकता है। कोई भी अपरिमेय संख्या देके आपसे पूछ देगा कि इसको सिद्ध करिए कि यह अपरिमेय संख्या है। अगर हम एक को करना सीख गए, इस रूट फाइव को या रूट टू को, किसी एक को हमने करना सीख लिया, तो सारे उसी सेम प्रोसेस से सॉल्व होंगे और कुछ नहीं करना। एक पैटर्न है, इनका एक फिक्स पैटर्न है, उसी फिक्स पैटर्न के अकॉर्डिंग ही हम इन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आराम से देखते रहिए, पूरा एक एक स्टेप आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे इसे अपरिमेय हमें सिद्ध करना होता है। एक तो पहले टाइप का ये क्वेश्चन होता है जो रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। एक दूसरे टाइप का क्वेश्चन ये होता है, कौन सा, कि जब वो कह देगा कि कोई परिमेय और अपरिमेय को संयोजित करके लिख देगा। जैसे देखो यहां पे तीन एक परिमेय संख्या है, दो भी परिमेय संख्या है, लेकिन रूट फाइव अपरिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्याओं का कुछ योग दिया और इसके साथ अपरिमेय का गुणा कर दिया, मतलब परिमेय और अपरिमेय का कुछ जोड़ घटाना गुणा भाग करके कुछ लिख देगा और फिर कह देगा इसे अपरिमेय लिखो। मतलब वहां पे कहीं ना कहीं कुछ अपरिमेय संख्या जरूर लिखी होगी, जैसे यहां पर रूट फाइव लिखी है, ऐसे कुछ भी और बन सकता है। जैसे लिख देगा three minus root root two, कह देगा इसको सिद्ध करो कि ये एक अपरिमेय संख्या है, ऐसे ही बन सकता है। मान लो कुछ भी बना लो और बन जाएगा सात माइनस फाइव रूट थ्री, ये एक अपरिमेय संख्या है। ऐसे कुछ भी यहाँ प्लस है या माइनस लगा देगा और इसी संयुक्त रूप में क्वेश्चन दे देगा और कह देगा कि आप इसको अपरिमेय सिद्ध करो। दो ही टाइप के ये क्वेश्चन बनते हैं, या तो परिमेय और अपरिमेय का कुछ गुणा भाग करके लिख देगा, उसको अपरिमेय पूछेगा, या फिर आपसे कहेगा डायरेक्टली एक अपरिमेय संख्या देके इसको पूछेगा। ये वाला जो छोटा लग रहा है ना क्वेश्चन, ये वाला ज्यादा बड़ा है। इस क्वेश्चन को जब सॉल्व करेंगे ना, बड़ा सा दिख रहा है, ये इसका आधा है, जो पहले हमने क्वेश्चन देख रहे हैं ना रूट फाइव को जब करेंगे इसका आधा है, ये एक ही पेज में फिनिश हो जाएगा, बस एक पेज में ही फिनिश हो जाएगा वो, जबकि दो पेज तक जा सकता है। चलो समझते हैं, पहले वाले क्वेश्चन को करता हूं, ध्यान से समझिएगा क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कंफर्म है क्वेश्चन, लिख लो अभी से कि ये क्वेश्चन आएगा, ये क्वेश्चन या तो इस टाइप का होगा या सेकंड टाइप का जो करेंगे, एक क्वेश्चन पक्का वहां लिखा होगा कि इसको सिद्ध करके बताओ, आपके अभी से याद कर लो। तो चलते हैं इसको सिद्ध करते हैं, कैसे सिद्ध करना है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, कैसा पैटर्न रहेगा, बिल्कुल विधिवत वैसे वही मैं लिखूंगा, सेम वैसे ही आपको एग्जाम में लिखना है, कुछ चेंज नहीं करना, पूरे मार्क्स आपको मिलने वाले हैं। कह रहा है सिद्ध कीजिए कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। अगर रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है तो इसको सिद्ध करना है हमें, तो चलो सिद्ध करते हैं। तो हम क्या करते हैं, पहली स्टेप क्या रखते हैं, हम पहली स्टेप में लिखते हैं माना रूट फाइव परिमेय संख्या है, रूट फाइव एक परिमेय संख्या। हम ये मानते ही नहीं है कि ये अपरिमेय है, हम इसका उल्टा लेके चलते हैं। क्यों उल्टा लेके चलते हैं, अभी बात समझ में आ जाएगी। इसने कहा ऊपर कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, हमने नहीं माना, हमने कहा नहीं, आपके कहने से हम नहीं मानेंगे, हम तो पहले इसको परिमेय ही लेकर चलेंगे कि माना रूट फाइव एक परिमेय संख्या, हम इसको उल्टा लेकर चलते हैं कि परिमेय संख्या है, फिर आगे बात करेंगे कि ये परिमेय क्यों नहीं है, उसकी बात हम आगे कर लेंगे। तो पहले क्या चलना है, उल्टा लेके चलना है कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। अब second step, most important step क्या कहता है, अगर कोई संख्या परिमेय संख्या है तो रूट फाइव अगर परिमेय संख्या है तो इसको p बटे क्यू के रूप में लिखा जा सकता है। ये आपको पता है कि p बटे क्यू के रूप में संख्या को अगर हम लिख लेते हैं तो वो परिमेय संख्या होती है, और हमने ऊपर लिख लिया है कि ये परिमेय संख्या है तो रूट फाइव को हम p बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं सर, लिख सकते हैं। अगर हम इसको रूट फाइव के रूप p बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं तो एक इंपॉर्टेंट बात कि p व q जो होंगे, p व q सअभाज्य, P और क्यू क्या है? सह अभाज्य पूर्णांक। पी और क्यू पूर्णांक तो है ही, लेकिन साथ में सह अभाज्य पूर्णांक है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि सह अभाज्य संख्या कौन सी संख्या होती है, मैंने बताई थी सर, जिनका एचसीएफ एक हो, मतलब मोस्ट सिंप्लीफाइड होंगी। मोस्ट सिंप्लीफाइड समझ रहे हो, जैसे हम लिखते थे पांच कामा सात, इन दोनों का युग्म जो है वो सर सह अभाज्य। क्यों? क्योंकि सर इनका एचसीएफ जो होता है वो एक आता है, इसमें कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड हमें नहीं मिलेगा। एचसीएफ निकालने का मतलब, एचसीएफ एक आने का मतलब क्या है कि इसमें कुछ भी अब उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं मिला सिवाय एक का। मतलब पांच के अगर गुणनखंड किए गए तो पांच गुणे एक, सात के अगर गुणनखंड किए गए तो सात गुणे एक। तो इसमें क्या उभयनिष्ठ आया, दोनों में कॉमन क्या है, सिर्फ एक। तो जब भी उभयनिष्ठ गुणनखंड केवल एक हो तो वहां पर क्या होता है, वो सह अभाज्य संख्याओं का युग्म होता है। तो ये पांच और सात के बाद देखो इसको काटा और आगे नहीं कुछ काटा जा सकता है। पांच और सात के बाद आप कुछ भी आगे नहीं काट सकते, ये कटेगा ही नहीं, कुछ भी नहीं कटने वाला। ऐसे आप कुछ भी लिख, पांच बटे छह लिख लो तो भी ये सह अभाज्य, कुछ भी नहीं कटने वाला। दो और तीन लिख लो, नहीं कटने वाला, कुछ भी नहीं कटेगा। तो सिंपल ये क्या है, सह अभाज्य युग्म है जिनका एचसीएफ एक होता है। ठीक, ये बात तो समझ में आ गई। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, पी और क्यू जो है वो सह अभाज्य। ठीक है, चलते हैं आगे। पी व क्यू सह अभाज्य पूर्णांक है और आप तो पता ही है एक पी और क्यू पूर्णांक तो है ही, मतलब तो सह अभाज्य पूर्णांक है। और दूसरी बात यह भी पता है क्यू का मान जीरो के इक्वल नहीं होगा। दोनों बातें आपको पता है। ठीक, यहां तक तो बात क्लियर है, यहां तक बात सेट है। अब आगे चलते हैं अगली स्टेप में। यहां से क्या करते हैं, क्यू का इधर गुणा कर देते हैं, q root five equal to P. तो पी इक्वल टू अगर हम यहां से निकालें, क्यू इक्वल टू निकालें यहां से, तो क्यू इक्वल टू क्या आ जाएगा, यहां से अगर हम क्यू का मान ज्ञात करते हैं तो क्यू बराबर क्या आ जाएगा सर, पी बटे रूट फाइव, ये आ जाएगा P Q equal to P बटे रूट फाइव। अब क्या करना है, दोनों पक्षों का वर्ग कर दो, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक, इससे क्या होगा, ये हो जाएगा Q square equal to P square बटे पांच। इसको दे देते हैं समीकरण एक। बहुत इंपॉर्टेंट बात, ध्यान से देखिएगा सभी लोग। इसको हमने दे दिया समीकरण एक। हमने यहां पर क्या किया, root five equal to P upon Q, Q का इधर गुणा किया और यहां से क्यू की वैल्यू निकाल ली, क्यू इधर ले गया, रूट फाइव नीचे ले आया तो पी बटे रूट फाइव आ गया। दोनों पक्षों का वर्ग कर लिया तो Q square equal to P square बटे फाइव आ गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात बताओ, लिखते हैं यहां पर, चूंकि क्या है, P और Q क्या है, पूर्णांक है। सबसे छोटी सी बात कि P और Q पूर्णांक तो है ही, आपको पता है P और Q पूर्णांक होते हैं, सबको पता है कि P और Q पूर्णांक होते हैं, कोई बात नहीं। परिमेय संख्याएं जब लिखते हैं तो उसमें लिखते हैं P और Q ये पूर्णांक है। अगर हमारे पास P और Q पूर्णांक है तो Q स्क्वायर भी पूर्णांक होगा, ये बात पता है। कोई संख्या अगर कोई पूर्णांक संख्या है यार, दो है, चार है, माइनस पांच है, इसका वर्ग कर देंगे तो भी पूर्णांक संख्या आएगी। अगर हम इसका वर्ग कर देते हैं, पांच का स्क्वायर भी पच्चीस होगा, माइनस पांच का स्क्वायर भी प्लस हो जाएगा। तो सिंपल हमें ये पता है कि अगर Q पूर्णांक है तो Q स्क्वायर भी पूर्णांक होगा। तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि Q स्क्वायर एक पूर्णांक है।
ध्यान से देखते रहना। क्यू स्क्वायर क्या है? एक पूर्णांक है। क्यों? क्योंकि सर क्यू पूर्णांक है, इसका वर्ग करेंगे तो वो भी एक पूर्णांक संख्या आएगी। अगर क्यू स्क्वायर पूर्णांक है तो क्यू स्क्वायर के बराबर में ही तो ये लिखा है पी स्क्वायर बटे पांच। अगर ये पूर्णांक है तो ये भी पूर्णांक होगी। क्यों? क्योंकि सर ये इसके बराबर है, इक्वल टू का साइन लगा है। अगर ये इसके इक्वल है, इधर वाली संख्या पूर्णांक है तो इधर वाली संख्या जब सॉल्व की जाएगी तो वो भी पूर्णांक आएगी, तभी तो दोनों इक्वल होती हैं। तो क्या लिखेंगे? तो पी स्क्वायर बटे क्यू भी एक पूर्णांक है। सिंपल सी बात, पी स्क्वायर बटे क्यू भी एक पूर्णांक है। हमें पता था सर सबसे पहली बात कि क्यू एक पूर्णांक है, सबसे ऊपर ये भी लिख देते हैं क्यू एक पूर्णांक है, ठीक। क्यू एक पूर्णांक है तो क्यू स्क्वायर भी एक पूर्णांक होगा, ठीक। क्यू स्क्वायर एक पूर्णांक है तो पी स्क्वायर बटे बी भी एक पूर्णांक होगा, सबको पता है क्योंकि इसके इक्वल लिखा है तो पी स्क्वायर फाइव बटे बी एक पूर्णांक हो जाएगा। क्यू स्क्वायर बटे फाइव है ना, फाइव कर लो इसको, पी स्क्वायर बटे फाइव। अब एक चीज बताओ, अगर पी स्क्वायर बटे फाइव करने पर एक पूर्णांक संख्या आ रही है, मतलब कि पी स्क्वायर में जब हमने पांच से भाग किया होगा तभी तो एक पूर्णांक संख्या आएगी। इसका मतलब क्या है, बात समझो। अगर ये लिखा है आठ बटे चार, ये अगर एक पूर्णांक है, सिंपल ये लिखा है, तो हाँ ये पूर्णांक तब होगा जब हम आठ में चार का भाग कर रहे होंगे तो चार दूना आठ, ये हमें यहां पर क्या मिल रहा होगा, दो। दो क्या है, एक पूर्णांक संख्या है, मतलब पूरा पूरा भाग जा रहा होगा। जब पी स्क्वायर में पांच से भाग कर रहे होंगे, जब पूरा भाग जाएगा, पूरी एक भाग चला जाएगा, कोई ऐसी संख्या आएगी जो इंटीजर होगी, जो पूर्णांक होगी, तभी तो पूरा पूरा भाग जाएगा, तभी तो उसको हम पूर्णांक बोलेंगे जब पूरा पूरा भाग जाएगा। मतलब इस बात का क्या है कि पी स्क्वायर पांच से विभाजित है, तभी वो पूर्णांक संख्या देगा। इन सभी बातों का मतलब लिख रहे हैं, अभी कुछ कर नहीं रहे, सिर्फ जो ये इतना बड़ा हमने ये डब्बे में लिखा है इन्हीं बातों का मतलब लिख रहे हैं, इन्हीं मतलब से हम ये सिद्ध कर देंगे कि यह अपरिमेय है। देखते जाओ बस कैसे। पहले तो हमने ये बता दिया कि q एक पूर्णांक है तो q स्क्वायर भी पूर्णांक होगा, q स्क्वायर अगर पूर्णांक है तो ये इसके इक्वल में लिखा है तो ये भी एक पूर्णांक है। अगर ये एक पूर्णांक आएगा तो p स्क्वायर पांच से विभाजित होगा, तभी एक पूर्णांक संख्या आती है। जब पूरा पूरा भाग जाता है तभी सर्वास्त कोई एक पूर्णांक आता है, मतलब पूरा पूरा भाग जाएगा तभी पूर्णांक संख्या मिलती है। तो p स्क्वायर पांच से विभाजित है। और पीछे एक चीज अभी पढ़ी, अगर p स्क्वायर पांच से विभाजित है, पांच एक ऐसी संख्या है, अभाज्य संख्या है, p क्या है हमारे पास, एक धनात्मक पूर्णांक है क्योंकि स्क्वायर इसका धनात्मक ही आएगा। तो सिंपल हमें पता है कि अगर ए स्क्वायर पी से विभाजित है तो ए भी पी से विभाजित होगी। मतलब क्या है कि यहां पर हम लिख सकते हैं कि सर इसका वर्ग के बिना भी ये पांच से विभाजित होगी, तो पी भी जो होगी वो पांच से विभाजित होगी। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे सर, यहाँ पर सर हम ये लिखेंगे कि सर जो p होगा वो भी हमारे पास क्या होगा सर, वो भी पांच से विभाजित होगा, क्योंकि पीछे प्रमेय पढ़ी कि अगर किसी संख्या का वर्ग एक अभाज्य संख्या से हमारे पास विभाज्य हो रहा है तो वह संख्या वर्ग के बिना भी, इस वर्ग के बिना भी वह संख्या उससे विभाजित होगी, तो p भी पांच से विभाजित होगा। अब चलते हैं आगे, अगर p पांच से विभाजित है तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, p equal to five K one, जहां के वन एक पूर्णांक है। यहां पे हम लिख सकते हैं कि अगर p पांच से विभाजित है तो p equal to five K one, क्योंकि इसका मल्टीपल होगा तभी तो विभाजित होगा, तो p equal to five K one इसका एक गुणज होगा, तो p equal to five K one हमने लिख दिया, जहां के वन एक हमारे पास क्या है, पूर्णांक है। अब इसी को लेकर चलते हैं p equal to five K one को, तो p equal to five K one जो है इसको पहला समी, इसको समीकरण हम क्या दे देते हैं, समीकरण दो दे देते हैं। अब चलते हैं समीकरण एक के पास। समीकरण एक हमने क्या निकाली थी, Q square equal to P square बटे पांच। अब इसी में हम p का मान रख देते हैं। अब लिखते हैं यहां पर समीकरण एक से। अब समीकरण एक से अगर हम यहां पर बात कर लें तो हम क्या करते हैं, इस p का मान उठा के उसमें रख देते हैं। तो p का मान यहां पर रखते हैं तो क्या हो जाएगा, q square equal to p की जगह पर हम क्या रख रहे हैं, फाइव के वन, तो यहां से हो जाएगा फाइव के वन का स्क्वायर और बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा, पांच। ठीक, तो क्यू स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सर पच्चीस के वन स्क्वायर और बटे का पांच, तो पांच से पांच कट जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, पचम पच्चीस निकल के आ जाएगा। तो क्यू स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा, फाइव के वन का स्क्वायर। अब के वन इक्वल टू आ जाएगा, के वन का स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा सर, ये आ जाएगा क्यू स्क्वायर बटे का पांच। ये आ गया हमारे पास क्या, के वन का स्क्वायर बराबर क्यू में एक रिलेशन निकाल लिया, संबंध निकाल लिया, वो आ गया क्यू स्क्वायर बटे पांच। अब सेम चीज फिर से हमें वही करनी है, जैसे यहाँ पी स्क्वायर बटे पांच बना था, यहाँ क्यू स्क्वायर बटे पांच बन गया। अब इसी के अकॉर्डिंग फिर से लिखते हैं। अब यहां पर हमें पता है क्यू एक पूर्णांक संख्या है, जैसे यहां पर हमें पता था क्यू एक पूर्णांक संख्या है, सेम ऐसे यहां पर हमें पता है कि ये क्यू एक पूर्णांक संख्या है, वही बात, सेम बात वही चीज लिखी है। तो यहां पर क्या होने वाला है, यहां पर कंडीशन क्या बनेगी कि यहां पर कंडीशन यही बनेगी कि क्यू स्क्वायर जो है वो क्या करती है, वो पांच को विभाजित करती है। सिंपल सी चीज ये है कि क्यू स्क्वायर अगर, अगर क्यू पूर्णांक है तो इसका स्क्वायर भी पूर्णांक होगा, अगर स्क्वायर इसका पूर्णांक होगा तो अगर क्यू स्क्वायर बटे पांच जो लिखा हुआ है ये पूरा पूर्णांक होगा, अगर ये पूर्णांक होगा तो हमारे पास के वन भी क्या है, के वन तो एक पूर्णांक है ही। तो सिंपल सी बात ऐसे समझ लो, जैसे हमने के वन यहां पर क्या किया बताया था, एक पूर्णांक है, के वन एक क्या है, पूर्णांक। इस तरीके समझो कि के वन हमारे पास एक पूर्णांक है, अगर के वन हमारे पास एक पूर्णांक है तो इसका वर्ग भी पूर्णांक होगा। इसी साइड से चलते हैं, ये सही रहेगा कि के वन हमें पता है एक पूर्णांक है तो के वन का स्क्वायर भी एक पूर्णांक होगा। इसके बाद के ऊपर पहुंचेंगे, इससे आराम रहेगी।
इससे क्या होगा, अगर के वन स्क्वायर एक पूर्णांक है तो क्यू स्क्वायर बटे पांच भी पूर्णांक होगा। जैसे कि यहाँ क्यू स्क्वायर जब पूर्णांक था तो पी स्क्वायर पांच भी एक पूर्णांक था। ऐसे यहाँ पर के वन अगर एक पूर्णांक है, के वन का स्क्वायर एक पूर्णांक है तो पी स्क्वायर बटे पांच, जो क्यू स्क्वायर बटे पांच होगा ये भी क्या होगा, एक पूर्णांक होगा, भी एक पूर्णांक होगा। क्लियर? क्यू स्क्वायर बटे पांच भी एक पूर्णांक हो गया। अगर क्यू स्क्वायर बटे पांच एक पूर्णांक है तो हम यहां से लिख सकते हैं कि क्यू स्क्वायर पांच से विभाजित है। पांच हमारे पास क्या है, एक अभाज्य संख्या है, तो क्यू स्क्वायर पांच से विभाजित है। अगर क्यू स्क्वायर पांच से विभाजित है तो क्यू भी पांच से विभाजित है, क्यू पांच से विभाजित है, क्योंकि हमें पता है, हमने प्रमेय पढ़ी। जैसे यहां पर पीछे क्या बना था सर, पीछे सर ये बना था कि पी स्क्वायर पांच से विभाजित था तो पी भी पांच से विभाजित था। ऐसे यहां पर क्यू भी पांच से विभाजित है। अगर क्यू पांच से विभाजित है तो क्यू इक्वल टू क्या हो गया, फाइव। यहाँ पर हम वहां हमने के वन लिया था, यहाँ हम के टू ले लेते हैं। जैसे यहाँ पर p equal to five K one आया था, ये p equal to हमारे पास फाइव के वन था। इसी प्रकार q इक्वल टू फाइव हमारे पास के टू आ गया। इसको हम क्या करते हैं, एक समीकरण दे देते हैं। इसको मान लो हमने समीकरण ए दे दिया कि समीकरण ए है और इसको हमने समीकरण बी दे दिया। यही दोनों इंपॉर्टेंट समीकरण। समीकरण एक और बी से अब देखो क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो चुका है। समीकरण ए व बी से, ए और बी से क्या है कि सर P इक्वल टू हमारे पास फाइव के वन है और Q equal to five K two है। अब ध्यान से देखना बात को, यहां पर हमें क्या दिख रहा है कि सर इसमें जो ये पांच है ना, ये पांच दोनों में कॉमन है, दोनों में उभयनिष्ठ है। और जबकि अभी हमने पीछे लिखा था P और Q क्या थे सर, ये P और Q सहअभाज्य संख्या थे, मतलब कि इसमें अगर हम देखें तो इसमें कोई भी हमें उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं मिलेगा। सहअभाज्य संख्याएं कौन सी संख्या होती है जिसमें कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता, सिर्फ उसमें एक निकलता है। एचसीएफ क्या निकलता है, एक। और यहां पर तो सर हमें यह दिख रहा है कि दोनों में पांच उभयनिष्ठ है, पांच के ये गुणज है, ये भी पांच का गुणज है, मतलब कि पांच दोनों में उपस्थित है। जब दोनों में उपस्थित है तो पांच एक उभयनिष्ठ गुणनखंड निकल आएगा। तो यहां पर क्या होगा, P और Q सहअभाज्य संख्या नहीं रहेंगी। और अगर सहअभाज्य संख्या नहीं होंगी तो हम कैसे कह सकते हैं, हमने तो यहां पर इसको परिमेय लिया था तो ये परिमेय भी नहीं होंगी, अगर परिमेय नहीं होंगी तो क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो यहां से क्या निकल के आएगा कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। तो यहां पर क्या लिखोगे, चूंकि हम देख सकते हैं समी, हम चूंकि समीकरण ए व बी से हम कह सकते हैं कि पांच एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है, उभयनिष्ठ या कॉमन बोल सकते हो गुणनखंड है, उभयनिष्ठ गुणनखंड है। अतः यह पूर्व कथन का विरोध करता है या विरोधाभास है। पूर्व कथन का विरोधाभास मतलब कि जो हमने बोला था रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, इसका ये विरोधाभास है, मतलब ऐसा हो ही नहीं सकता। ये परिमेय कैसे हो सकती है जबकि इसमें मतलब अपरिमेय कैसे हो सकती, परिमेय कैसे हो सकती है जबकि हम इसमें देख रहे हैं कि यहाँ पर फाइव और फाइव इसका क्या है, एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है। मतलब ये सहअभाज्य संख्या है जो हमने बोली थी कि पी और क्यू हमारे पास सहअभाज्य संख्याएं हैं, तो वहां पर सहअभाज्य अगर ये है ही नहीं, क्योंकि सहअभाज्य इस वजह से नहीं है क्योंकि हमें यहाँ पर उभयनिष्ठ गुणनखंड दिख रहा है, अगर ये सहअभाज्य नहीं है तो सिंपल ये परिमेय भी नहीं है। तो यहां से क्या लिखेंगे, अतः ये, अतः रूट फाइव, यही सीधे लिख दो, अतः रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। समझ गए बात? बस इतना सा ही हमें करना है। क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है, लेकिन क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि कुछ टफ है, सिंपल क्वेश्चन है। ऐसे ही क्वेश्चन रूट फाइव का है, ऐसे ही रूट सेवन, रूट टू, कुछ भी यहाँ लिखा हो कुछ नहीं चेंज करना है। आप जैसे यहाँ रूट सेवन लिख लेना, बस सारी चीजें सेम रखना। रूट सेवन एक परिमेय संख्या है, फिर रूट सेवन पी बटे क्यू के रूप में लिख लेना, फिर यहाँ पर रूट सेवन होगा, यहाँ पर रूट सेवन होगा, यहाँ पर Q square equal to P square बटे सेवन बन जाएगा, यहाँ पर सेवन चलता रहेगा, ये सेवन से विभाजित होगा तो ये सेवन के विभाजित होगा तो सेवन के वन हो जाएगा, सेवन के वन हो जाएगा तो Q square equal to seven K one का स्क्वायर अपान सेवन हो जाएगा, और सेवन का स्क्वायर उनचास हो जाएगा, नीचे सात होगा तो सात से काटेंगे फिर से सेवन के वन का स्क्वायर बन जाएगा, जहां जहां पांच है वहां सात हो जाएगा, जहां रूट पांच है वहां रूट सात हो जाएगा। रूट टू के लिए जहां रूट पांच है वहां रूट टू हो जाएगा, जहां पांच की जगह रूट पांच का पच्चीस है वहां रूट टू का टू हो जाएगा, या टू का स्क्वायर होगा तो चार हो जाएगा, सिंपल। तो वही उसी के अकॉर्डिंग हम पूरा क्वेश्चन ऐसे ही डिट्टो ही सॉल्व करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। बस यही हमें यहाँ यूज करना था, हमें इसका विरोधाभास लेके चलना है, इसका उल्टा लेके चलना है और बाद में उस चीज को हमें गलत सा कह देना है। जो हम लेके चले थे वो चीज वहां पे फॉलो नहीं होगी तो फिर क्या होगी, जो क्वेश्चन में दी गई है, मतलब कि उसका उल्टा, तो उल्टा क्या हो जाएगा, वो हमारे पास अपरिमेय संख्या बन जाएगी। इसी प्रकार का एक क्वेश्चन पक्का आएगा। अब ये वाला थोड़ा लेंदी है, अब इसी का बिल्कुल आधा है जो हमारे पास ये क्वेश्चन है। अब इसको कैसे करना, सेम वैसे ही करेंगे, वैसे ही स्टार्ट करेंगे। कैसे कि माना five A three plus two root five एक परिमेय संख्या, बस सेम वैसे ही करना है, एक परिमेय संख्या है। ठीक, अगर परिमेय संख्या ये है तो सिर्फ फिर से वही बात, three plus two root five equal to P बटे क्यू। यहां पर हम लिखेंगे पी व क्यू सहअभाज्य संख्या है, वही दोनों चीजें लिखेंगे वैसे ही बिल्कुल सहअभाज्य संख्या है। ठीक, और दूसरी चीज क्या लिखेंगे, Q does not equal to zero, क्योंकि हर में जीरो नहीं हो सकता। दोनों बात ये लिखकर बस ऐसे ही आगे चलेंगे। अब इसमें एक चीज आपको करना है कि जितना भी परिमेय वाला पार्ट है, परिमेय समझ रहे हैं, थ्री जैसे परिमेय संख्या है, टू एक परिमेय संख्या है, केवल रूट फाइव यहां पर अपरिमेय संख्या ये आपको दिख रहा है, तो केवल रूट फाइव को इस साइड छोड़ दो, बाकी सबको उस साइड ले चलो। जैसे कि टू रूट फाइव पी बटे क्यू और थ्री को हम इस साइड ले आए, माइनस थ्री। ठीक, तो टू रूट फाइव इसका एलसीएम ले लो, तो क्या हो जाएगा पी माइनस थ्री क्यू बटे का क्यू। फिर टू को भी इधर भेज दो, सिर्फ क्या वाला पार्ट रखो, सिर्फ अपरिमेय वाला पार्ट इधर रखो। अपरिमेय कौन सा पार्ट है सर, रूट फाइव, तो रूट फाइव को इधर रखो, बाकी सबको उस साइड भेज दो। तो ये क्या हो जाएगा पी माइनस थ्री क्यू और बटे में आ जाएगा टू क्यू। ये गुणा में था, इधर चला गया भाग में, तो ये आ गया रूट फाइव इक्वल टू हमारे पास क्या आ गया p minus three Q upon two Q, समीकरण एक। बस इतना ही करना है। अब आगे जो उधर लिखेंगे वो सिंपल सी फर्जी की बकवास ही करेंगे और कुछ नहीं करना, बस यहीं से सिद्ध हो जाएगा। क्या करना है, सिंपल ये करना है कि कुछ भी यहाँ लिखा हो, यहाँ seven plus root two root five लिखा होता तो भी यही करते, सेवन को उस साइड ले जाते, फिर टू को उस साइड ले जाते, रूट फाइव को छोड़ देते। यहाँ रूट थ्री होता तो रूट थ्री को यहाँ छोड़ देते, बाकी सब उस साइड। यहाँ रूट इलेवन होता, रूट इलेवन को यहाँ छोड़ देते, बाकी सब उस साइड, कोई दिक्कत की बात नहीं। इस प्रकार का पैटर्न जब ये बन गया, ये जो फॉर्मेट बन गया, अब इसको ध्यान से समझिएगा क्या है इसमें, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। सबसे बड़ी बात, सबसे पहली बात, सबसे बड़ी बात कि P और Q क्या है, परिमेय संख्याएं होती हैं, पूर्णांक संख्याएं होती हैं। ये पता है कि जब भी हम P बटे Q के रूप में लिखते हैं तो उन्हें परिमेय संख्याएं सर बोलते हैं, और P और Q जहां पूर्णांक संख्याएं होती हैं। अब छोटी सी चीज बताओ, क्या दो पूर्णांक संख्याएं जैसे P और Q हैं, इनका अगर हम योग करते हैं, इनका योग करेंगे तो हमेशा एक पूर्णांक संख्या आएगी। ठीक, P और Q अगर कोई पूर्णांक संख्याएं हैं, कोई भी ले लो, फॉर एग्जांपल जैसे ये माइनस दो ले लिया, प्लस का तीन ले लिया, तो हमें जो मिलेगा ये एक मिलेगा, एक पूर्णांक संख्या मिलेगी। कोई भी ऐसी P और Q पूर्णांक संख्या रखो और फिर उसका जोड़ करके देखो, हमेशा पूर्णांक मिलेगा। ऐसे ही अगर P माइनस क्यू करते हैं तो भी हमें एक पूर्णांक मिलेगा, मतलब दो पूर्णांक संख्याओं का अंतर भी पूर्णांक होगा। जैसे सात माइनस पांच कर दिया तो दो आया, दो एक पूर्णांक संख्या है, मतलब दो पूर्णांक संख्याओं का योग भी पूर्णांक है, दो पूर्णांक संख्याओं का अंतर भी पूर्णांक है। दो पूर्णांक संख्याओं का अगर हम यहां पर भाग करते हैं, या पहले गुणा बात कर लो, गुणा करते हैं, मान लो p गुणे q कर रहे हैं, तो क्या आएगा, पूर्णांक संख्या आएगी।
जैसे कि माइनस दो गुणे पांच तो माइनस का दस आ गया। हाँ सर एक पूर्णांक संख्या आएगी। तो सर जोड़ने पर भी, घटाने पर भी और गुणा करने पर, कोई दो पूर्णांक संख्याएं हैं, पी और क्यू क्या है, पूर्णांक। अगर दो पूर्णांक संख्याएं हैं तो उनका जोड़ते हैं या उनको घटाते हैं या उनको गुणा करते हैं तो सर हमें बराबर में उस साइड हमें आंसर में भी एक पूर्णांक संख्या मिलती है। लेकिन जब हम दो पूर्णांक संख्याओं का भाग करते हैं, पी बटे क्यू करते हैं, तो आपको पता है कि वो परिमेय संख्या होती है। वो क्या होती है, परिमेय संख्या होती है। जैसे कि पांच बटे तीन लिख दिया, कुछ भी लिख सकते हो। अगर दो संख्याओं का हम भाग कर रहे हैं तो हमें पता है कि वो सर क्या होती है, दो पूर्णांक संख्याओं का भाग कर रहे हैं तो वो क्या होती है, परिमेय संख्या होती है। ठीक, इसी का यूज करना है हमें। अब आ जाओ एक्चुअल क्वेश्चन पे, इसका बस समझाने के लिए उपयोग था। अब अपने क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में क्या लिखा है, ध्यान से देखना इस सेंटेंस को जो हमारे पास लिखा है कि root five equal to P minus three Q बटे टू क्यू। आप समझो पी माइनस थ्री क्यू, पहले अंश को देखो, सिंपल अंश को, न्यूमरेटर वाला part p minus three Q. Sir p एक पूर्णांक है, क्यू एक पूर्णांक है, तो इनका अंतर भी एक पूर्णांक आएगा क्योंकि तीन से गुणा हो रहा है, अचर मान है, कोई दिक्कत नहीं। तो पी, पी से अगर हम थ्री क्यू को माइनस करते हैं तो एक पूर्णांक संख्या आएगी, कोई दिक्कत। सर टू क्यू भी एक पूर्णांक संख्या है, कोई दिक्कत, क्यू पूर्णांक है तो टू क्यू भी उसमें दो से गुणा कर रहे हैं तो भी पूर्णांक संख्या आएगी। ऊपर पूर्णांक है, नीचे पूर्णांक है तो क्या आएगा सर, ऊपर भी एक पूर्णांक संख्या है, नीचे भी एक पूर्णांक संख्या, मतलब भाग में दो पूर्णांक संख्याएं लिखी है तो क्या आएगा, परिमेय संख्या आएगा। जबकि इसके भाग में क्या लिखा है, रूट फाइव, और रूट फाइव क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। सिंपल सा हमें दिख रहा है कि p माइनस थ्री क्यू, यहां पर क्या लिखोगे, p माइनस थ्री क्यू बटे टू क्यू एक, यहां पर इसके अनुसार क्या है, इसके अनुसार रूट फाइव है, मतलब कि एक अपरिमेय संख्या। इसके अनुसार, इस इक्वेशन वन के अनुसार ये क्या है, अपरिमेय संख्या। ये हमें दिख रहा है कि यहां पर सर अपरिमेय संख्या है। क्यों अपरिमेय संख्या है, क्योंकि ये रूट फाइव के बराबर लिखी है, अपरिमेय संख्या है। जो क्या है, जो जो कथन का विरोधाभास है, जो कथन का विरोधाभास है। विरोधाभास समझ रहे हो, उसका कंट्राडिक्शन है, मतलब कि उसका उल्टा है, विरोधाभास है। अतः विरोधाभास मतलब कि इसका उल्टा है, उल्टा मतलब कि अतः p माइनस थ्री क्यू बटे टू क्यू एक परिमेय संख्या है। ये बात हमें पता है कि क्यों परिमेय संख्या है सर, क्योंकि सर हमें पता है यहां पर कि दो पूर्णांक संख्याओं का जो योग होता है वो भी एक पूर्णांक संख्या होती है, अंतर भी एक पूर्णांक संख्या होती है, गुणा भी एक पूर्णांक संख्या होती है। सिर्फ भाग करने पर हमें एक परिमेय संख्या प्राप्त होती है। तो ये सारी, ये भी पूर्णांक है, ये भी पूर्णांक, इन दोनों का भाग करेंगे तो एक परिमेय संख्या होगी। तो इसलिए हमारे पास ये क्या होगा, एक परिमेय संख्या होगी। तो बस यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर होगा और कुछ नहीं, बस इतना ही करना है।
इस पे दो ही टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, एक इस टाइप का क्वेश्चन जो हमने ये किया, ये थोड़ा सा लेंदी है, पर एक दो बार आप प्रैक्टिस करोगे, जैसे मैंने रूट फाइव का किया, एक बार रूट फाइव, ऐसे पहले आप पूरा वीडियो देखिएगा, फिर आप रूट फाइव का खुद से करिएगा। जब रूट फाइव का हो जाए फिर आप अपने एग्जाम्पल से, अपने मन से क्या करिएगा, रूट टू और रूट थ्री का एच डब्ल्यू में ट्राई करिएगा। ये मेरी तरफ से एच डब्ल्यू लिख लीजिएगा कि रूट टू व रूट थ्री का, दोनों का आप एच डब्ल्यू में ट्राई करिएगा, ठीक, दोनों का आप एच डब्ल्यू में ट्राई करिएगा और उनको सिद्ध करके दिखाइएगा कि ये दोनों अपरिमेय कैसे। सेम इसी पैटर्न से करिएगा, इसी पैटर्न को करेगा, इस बात को समझिएगा, बस आराम से क्वेश्चन हल हो जाएगा। दो ही टाइप के क्वेश्चन होएगा, लेकिन एक क्वेश्चन पक्का आएगा, या तो इस टाइप का या तो इस टाइप का। ये देखो बिल्कुल छोटा है, उससे आधा ही है, तो आराम से इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करिएगा। बस इतना ही हमें दिया गया है पहले चैप्टर में, जो हमारे पास वास्तविक संख्याएं चैप्टर है, जिसमें हमने पहले के जो 20-25 मिनट पढ़ाया था ना, वो तो आपके टॉपिक का भी नहीं था, मतलब टेंथ में तो नहीं है सिलेबस में, वो बस नाइन्थ से रिलेटेड है और नाइन्थ का टॉपिक था और टेंथ से रिलेटेड है, तो उससे हमने रिवीजन करा दिया था शॉर्ट में कि बार बार इस संख्याओं का यूज होगा, कभी अपरिमेय शब्द आएगा, कभी भाज्य आएगा, कभी अभाज्य आएगा, तो उन सब चीजों का मतलब तुम्हें पता होना चाहिए। तो उन सब चीजों का जब मतलब पता होगा तो आप अच्छे से क्वेश्चंस कर पाओगे, अटेंड कर पाओगे, इसलिए ये हो गया, ठीक है। तो कैसी लगी क्लास सभी लोग जरूर बताइएगा। आज की क्लास तो हम यहीं फिनिश करेंगे। सभी लोग अब याद रखिएगा, एक चीज मुझे जरूर कमेंट करके बता दीजिएगा कि अगला One Shot आप लोगों को किस सब्जेक्ट, किस सब्जेक्ट का नहीं, किस चैप्टर का चाहिए। सब्जेक्ट तो मैथ की बात करेंगे हम, मैथ में किस चैप्टर का आपको चाहिए वो चैप्टर का नाम हमें लिख दीजिएगा, तो मैं अपना जो One Shot जो होगा वो मैं उसका One Shot आपको दे दूंगा, ठीक है। सभी लोग लाइक कर लीजिएगा, कमेंट करिएगा, जो भी कैसी लगी क्लास आप जरूर हमें बताइएगा, फीडबैक अपना दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले One Shot के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।